Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे डबल फर्टिलाइजेशन को। डबल फर्टिलाइजेशन एक्चुअली में हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, नाइन्थ क्लास से पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर मैं बात करूं नीट में और बोर्ड एग्जाम में डबल फर्टिलाइजेशन काफ़ी फ्रिक्वेंटली आस्क है। डेफिनेशन उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो आप डेफिनेशन खुद बनाओगे वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी, क्योंकि उसी डेफिनेशन में आपका ये पूरा टॉपिक खत्म हो जाएगा। ये एक्चुअली में एक तरह की छोटी सी कहानी की तरह है। इसकी डिस्कवरी की थी प्रोफेसर नवाश्चिन ने in the year 1898 in the plant Fritillaria and Lilium, ठीक है ना। डबल फर्टिलाइजेशन प्रोसेस की अगर डेफिनेशन की बात करें, it is the fusion of two male gamete. दो मेल गैमीट का फ्यूजन है brought by a pollen tube. Pollen tube से जो कि लाए गए थे दो मेल गैमीट, उनके फ्यूजन की कहानी है ये। To two different cell of the same female gametophyte, यानी कि गैमीटोफाइट फीमेल कौन सा होता है, एम्ब्रियोसैक। तो उसके दो डिफरेंट सेल से जो इसका फर्टिलाइजेशन होता है, ये उसी चीज की कहानी है। एक तो हमारा एग सेल था और दूसरा दो पोलर न्यूक्लियाई थे, है ना। तो इन दोनों से किस तरह से फर्टिलाइजेशन होता है वो दो मेल गैमीट्स का, इस चीज की कहानी है। ये बहुत ज़्यादा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है। डबल फर्टिलाइजेशन कई बार क्वेश्चन आता है, समझना चालू करते हैं। कोई भी डायग्राम मैं प्रेफर नहीं करता हूं जो आपको डबल फर्टिलाइजेशन समझा पाएगा, बजाय कि वो चीज़ जो मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे बताऊंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बेसिक चालू करते हैं कि एम्ब्रियो सैक का स्ट्रक्चर क्या होता है। हालांकि काफ़ी सारे बच्चों को आता होगा, लेकिन स्टिल मैं बता देना चाहता हूं। यहाँ पे दो साइनर्जिड होते हैं, ठीक है। यहाँ पे दूसरे कलर से बना देते हैं, एक एग सेल होता है इस तरह से झांकता हुआ, बीच में दो पोलर न्यूक्लियाई रेड से ही बना देते, चलो इतना भी क्या वेरिएशन लाना। और यहाँ पे दो एंटीपोडल सेल होते हैं, सॉरी तीन। ये चीज समझ आई ना। तो ये बेसिक डायग्राम है, यानी कि यहाँ पे ये दो साइनर्जिड हैं, ठीक है। साइनर्जिड के बाद यहाँ पे पोलर न्यूक्लियाई हैं, यहाँ पे ये एग सेल है और यहाँ पे एंटीपोडल्स हैं, ठीक है। तो ये बेसिक सा एक डायग्राम है जो आपको 100% आना चाहिए, तभी आपसे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। एक छोटी सी चीज और रह गई, यहाँ पे जो फिलीफॉर्म अपैरेटस है जो कि पोलन ट्यूब की एंट्री को गाइड करेगा, ncert की लैंग्वेज है, पोलन ट्यूब जैसे आ रही होगी तो उसको अपनी तरफ बुलाएगा कि भाई साहब इधर आ जाओ, इधर पार्किंग की जगह है, इस टाइप की चीज़। तो यहाँ पे और इन्हीं लैंग्वेज में आप याद रखो तो इससे एटलीस्ट ये रहेगा कि कॉन्सेप्ट के टाइम पे जब एमसीक्यू सॉल्व करोगे उस टाइम पे भूलोगे नहीं, ठीक है ना। तो फिलीफॉर्म अपरेटस। अब स्टार्ट करते हैं डबल फर्टिलाइजेशन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक बार में समझ आएगा, सबसे बड़ी बात एक बार में समझ आएगा।
तो यहाँ पे हम वो बेसिक जो डायग्राम है वो हमारा बार बार प्रैक्टिस करोगे, जितनी बार प्रैक्टिस करोगे उतना अच्छा होगा। यहाँ ऊपर एग सेल जो हमने दूसरे कलर से बनाया था, ये रहा हमारा एग सेल, और सिर्फ काम की चीजें ही मैं यहाँ पे बना रहा हूँ। तो सबसे पहले क्या होगा, अब एंटीपोडल भी चलो बना ही देते हैं। सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले होगा मेल गैमीट्स की एंट्री। वेजिटेटिव सेल लेके आएगा उनको, ऑब्वियस सी बात है। तो जो दोनों पोलन ग्रेन हैं वो उन दोनों की एंट्री होगी। चलो ब्लैक से ही बना देता हूँ। पोलन ग्रेन जो है उन दोनों की, सॉरी पोलन ग्रेन बोल रहा हूँ, मेल गैमीट जो दोनों हैं उनकी एंट्री होगी। तो पहला जो मेल गैमीट है वो इस एग सेल से जाके कंबाइन होगा। स्टार्ट करते हैं पहली प्रोसेस, दिस इज सिनगैमी। इसको हम सिनगैमी बोलते हैं। सिन मतलब दो होता है और गैमी मतलब गैमीट्स का फ्यूजन होता है, जो इतनी बार मैं पढ़ा चुका हूं। और इसमें क्या हुआ है, एक एग सेल, या सिंपल मैं एग ही लिख देता हूं, is fused with, is combined with a male gamete. ठीक है, तो ये सिंपल सी बेसिक सी प्रोसेस होती है। इसी को हम मेन फर्टिलाइजेशन बोलते हैं, असली फर्टिलाइजेशन बोलते हैं इसी को। और इसी को हमने सिनगैमी बोला है, जो आगे चल के आपका एम्ब्रियो बनाने वाला है। बहुत ज़्यादा बेसिक बात, आगे चल के आपका एम्ब्रियो बनाने वाला है। सेकंड जो मेल गैमीट है, अगर मैं इसको नाम दे दूं, ये हमारा थोड़ा दूर दूर बना देता हूं, ज़्यादा ही क्लोजनेस हो गई। ये हमारा पहला मेल गैमीट था और दूसरा वाला जो है वो, चलो मैंने दूसरे रेड तो नहीं, दूसरा कलर ले लेते, कोई ब्लैक ही ले लेते, चलो। तो दूसरा मेल गैमीट ये रहा। अब आप अच्छे से इसको डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे। तो हम आगे पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो अब ये इसको हमने नाम दिया ट्रिपल फ्यूजन। सवाल उठता है क्यों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, एक बार में समझ में आने वाला, बहुत ध्यान से सुनना। ट्रिपल फ्यूजन नाम दिया, सवाल उठता है क्यों? क्योंकि सबसे पहले ये जो दो पोलार न्यूक्लियाई हैं ये आपस में ही फ्यूज हो जाएंगे। समझ में आया क्या बोला? पोलार न्यूक्लियाई आपस में ही फ्यूज हो जाएंगे और फ्यूज होके एक कॉमन स्ट्रक्चर बनाएंगे, फ्यूज होके एक कॉमन स्ट्रक्चर बनाएंगे। उस कॉमन स्ट्रक्चर का नाम होगा सेकेंडरी न्यूक्लियस। ठीक है, फ्यूज होके एक स्ट्रक्चर बनाया कॉमन, उसका नाम इनने रखा सेकेंडरी न्यूक्लियस। ठीक है, तो अब फिर से समझते हैं क्या बोला मैंने, ट्रिपल फ्यूजन इसको क्यों बोला था, ये हम सॉल्व कर रहे थे। हमें पता चला सबसे पहले जो दो पोलार न्यूक्लियाई हैं वो फ्यूज होके एक सेकेंडरी न्यूक्लियस बनाएंगे, प्लस जो मेल गैमीट था वो, और ये दोनों एक्चुअली में टोटल कितने हो रहे हैं, सेल कितने हो रहे हैं टोटल, तीन हो रहे हैं। कैसे, एक ये और ये दो, ठीक है ना। सेकेंडरी न्यूक्लियस एक्चुअली में ये मत भूलना दो पोलार न्यूक्लियाई हैं, इसलिए मैं यहां नीचे लिख देता हूं ये दो पोलार न्यूक्लियाई हैं। ठीक है, तो ये टोटल कितने हैं, ये दो यूनिट है और ये कितनी यूनिट है, एक। क्योंकि तीन सेल आपस में फ्यूज हो रहे हैं, तीन न्यूक्लियस आपस में फ्यूज हो रहे हैं, इसलिए इसका नाम रख दिया ट्रिपल फ्यूजन। और जो सेल बनेगा इससे जो एक्स वाई जेड स्ट्रक्चर बनेगा इससे जो एक्स वाई जेड स्ट्रक्चर बनेगा वो भी थ्री एन वाला होगा। ये चीज समझ आई क्या बोला मैंने? इससे जो स्ट्रक्चर बनेगा वो भी थ्री एन प्लॉइडी लेवल का होगा। क्यों? क्यों एक जो था पोलर न्यूक्लियाई का एन, दूसरा पोलर न्यूक्लियाई का दूसरा एन और तीसरा मेल गैमीट का एन, तो एक प्लस एक और प्लस इसका एन, ये तीन मिलके बनाएंगे आपके थ्री एन एंडोस्पर्म के हेप्लॉइड, वो सॉरी प्लॉइडी लेवल को थ्री एन कर देंगे। ये चीज समझ में आई ना? एक पोलर न्यूक्लियाई का ये, दूसरे पोलर न्यूक्लियाई का ये और एक मेल गैमीट का ये, आखिरी में जो आपका एंडोस्पर्म बनेगा वो थ्री एन बनेगा। आगे पूछोगे सर बाय चांस मान लो फ्यूजन हुए बिना एंडोस्पर्म अगर कोई बना तो, तो ऑब्वियस सी बात थ्री एन नहीं बनेगा, डिप्लॉइड या हैप्लॉइड ही बनेगा। तो कुल मिला के कितने फर्टिलाइजेशन हुए? एक फर्टिलाइजेशन ये हुआ, फर्टिलाइजेशन नंबर दो ये ट्रू वाला है, असली वाला है, लेकिन कुछ तो है, तो इसीलिए इसका नाम प्रोसेस का हमने रखा डबल फर्टिलाइजेशन। डबल मतलब दो बार फर्टिलाइजेशन होना, पहली बार सिनगैमी से बहुत बेसिक है, बहुत ज़्यादा बेसिक है, बहुत ज़्यादा सिंपल है, एक बार में समझ में आने वाला है। कैसे? पोलन ट्यूब जैसे एंट्री हुई, पोलन मेल गैमीट उसने छोड़ दिया, मेल गैमीट ये रहे दो, एक जो है वो एग सेल से फ्यूज हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सी बात है, एक एग सेल से फ्यूज हो जाएगा, ये भी एग सेल भी एन होता है, मेल गैमीट भी एन होता है, जो एम्ब्रियो बनेगा वो टू एन बनेगा, ऑब्वियस सी बात है। ये चीज़ समझ में आई? क्योंकि यहाँ पे दो गैमीट फ्यूज हो रहे थे, दो गैमीट है ना, एक और दो, इसलिए इसका नाम सिन, सिन मतलब टू, ठीक है ना, सिन गैमीट। नेक्स्ट, जब हमने देखा कि यहाँ पे जो पोलार न्यूक्लियाई हैं दो, ठीक है ना, यहाँ पे जो पोलार न्यूक्लियाई हैं दो, ये आपस में फ्यूज होके, पोलार न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज होके क्या कर रहे हैं, ये भी एन था और ये भी एन था, पोलर न्यूक्लियाई आपस में फ्यूज होके क्या कर रहे हैं, एक सेकेंडरी न्यूक्लियस बना रहे हैं, सेकेंडरी न्यूक्लियस बना रहे हैं, और उस सेकेंडरी न्यूक्लियस से जो दूसरा वाला मेल गैमीट था, मान लो मैंने ये बना दिया, वो फ्यूज होगा, दूसरा वाला जो मेल गैमीट था वो फ्यूज होगा, और वो फिर मिलके एक एन पहले पोलार न्यूक्लियाई का, दूसरा एन दूसरे पोलार न्यूक्लियाई का, और तीसरा एन ये मेल गैमीट का, इस वाले का तीसरा एन, ठीक है ना, ये तीनों मिलके एंडोस्पर्म को थ्री एन बना देंगे। ये चीज समझ में आई? बहुत बेसिक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं बार बार फोकस कर रहा हूँ। एक क्वेश्चन अभी तक, क्योंकि ये तो बेसिक क्वेश्चन है, डबल फर्टिलाइजेशन हो गया, ट्रिपल फ्यूजन हो गया। क्यों ट्रिपल फ्यूजन हो गया? क्योंकि एक न्यूक्लियाई, दो न्यूक्लियाई और तीसरा न्यूक्लियाई, तीन न्यूक्लियाई फ्यूज हुए, इसलिए ट्रिपल फ्यूजन। सवाल ट्विस्ट करके उनने देना ऐसे चालू हुआ कि कितने सेल और कितने न्यूक्लियाई कंबाइन हुए, ठीक है, इस पूरी प्रोसेस में कितने सेल और कितने न्यूक्लियाई कंबाइन हुए। तो देखो एक्चुअली में इस पूरी प्रोसेस में आपके पांच न्यूक्लियाई कंबाइन हुए, एक न्यूक्लियाई, दो न्यूक्लियाई, तीन, चार और पांच। सवाल ये उठता है सेल कितने हुए। जब हम सेल की बात करते हैं तो पोलार न्यूक्लियाई दोनों के दोनों नाम ही उनका न्यूक्लियाई है, तो इन दोनों को एलिमिनेट कर दो। तो कुल मिला के मैंने क्या क्वेश्चन पूछा, अब इसको लिखूं कहाँ मैं? क्या क्वेश्चन पूछा मैंने? बहुत ही बेसिक सा क्वेश्चन पूछा मैंने, कहा कितने सेल और कितने न्यूक्लियाई कंबाइन हुए। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, जब आप कैलकुलेशन बैठाओगे तो बहुत आसानी से आपको इसका जवाब मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या पूछा, कितने सेल और कितने न्यूक्लियाई? तो सबसे पहली बात मैंने गिने कितने सेल, तो एक, दो और तीन। सवाल ये उठता है सर आप इसको सेल में इंक्लूड क्यों नहीं कर रहे? इसलिए नहीं कर रहे भाई, नाम ही पोलार न्यूक्लियाई है ना, पोलार न्यूक्लियाई है, न्यूक्लियस है, सेल तो ये पूरा था ना, सेल थोड़ी ना फ्यूज हुआ है, ऑब्वियस सी बात है। तो यही चीज़ है, यही बेसिक कॉन्सेप्ट है इसके आगे कि ये जो फ्यूजन था ये फाइव न्यूक्लियाई वाला और थ्री सेल वाला था, जो कि बेसिक आपको ये समझ आ जाएगा। ये जो भी बच्चा इतना मेरा वीडियो देख लेगा उसको हंड्रेड परसेंट डबल फर्टिलाइजेशन हमेशा याद रहने वाला है, जीवन में कभी नहीं भूलने वाला। थोड़ा डिसऑर्डरनेस है लेकिन हंड्रेड परसेंट ये याद रहेगा। इससे ज़्यादा सिंपल और बेसिक क्या ही होगा डबल फर्टिलाइजेशन, बहुत सिंपल है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें और हमें कमेंट करके बताएं कि कैसा लगता है आपको इस तरह से पढ़ना जहाँ पे चीज़ें आप इमेजिन कर रहे हो, साथ-साथ में कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो रहे हैं। Thank you for appreciating us. आपके वैसे भी काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स आते हैं, हमको मिलते रहते हैं, और thank you. इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे अबाउट एंडोस्पर्म। देखो क्या हुआ था, जो सेकेंडरी फर्टिलाइजेशन था उसमें हमने सारी चीज़ें अच्छे से समझी कि किस तरह से फर्टिलाइजेशन होगा, एक एम्ब्रियो बनेगा और एक एंडोस्पर्म बनेगा। तो स्टार्टिंग विद एंडोस्पर्म, कितने टाइप के एंडोस्पर्म बन सकते हैं, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि उनका फेट क्या होने वाला है, आगे चल के उस एंडोस्पर्म का क्या होने वाला है, उस एंडोस्पर्म का यूज़ क्या है। तो ये जो लेक्चर होगा इसमें मैं अलग-अलग टाइप के एंडोस्पर्म बताऊंगा, उसका यूज़ बताऊंगा और आपको बेसिक जितनी भी नॉलेज चाहिए पूरी एंडोस्पर्म की समझाऊंगा। तो स्टार्ट करते हैं। तो endosperm develop from primary endosperm nucleus, और आपको पता है कि प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो है वो किस तरह से बना था। मैं एक और बार बता देता हूं, जिन बच्चों ने लास्ट लेक्चर नहीं देखा है डबल फर्टिलाइजेशन, ज़रूर जाके देखो, अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है। तो मैंने ये बताया था एक मेल गैमीट जो है जिसका जो प्लॉइडी लेवल है वो एन है, फ्यूज करेगा प्राइमरी एंडोस्पर्म जो बनता है वो बनाने का मैं प्रोसेस बता रहा हूँ कि किस किस के फ्यूजन से बनता है, ठीक है। तो दो पोलार न्यूक्लियाई थे, है ना, बताया था ना, दो पोलार न्यूक्लियाई थे जो मिल के आखिर में एंडोस्पर्म बना लेंगे, और ये जो एंडोस्पर्म बनेगा ये थ्री एन बनेगा। क्यों? क्योंकि दो पोलार न्यूक्लियाई है ना, तो उनका एन और एन और इसका एन, थ्री एन बनेगा एंडोस्पर्म। इस टाइप की कुछ प्रोसेस थी। ये एक्चुअली में फूड का काम करता है। ये क्या काम करता है? जो डेवलपिंग एम्ब्रियो होता है, जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है उसको फूड प्रोवाइड करता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है, लेकिन सिंपल है तो इस वजह से अब इतना ज़्यादा इसका ट्रेंड नहीं है। स्टार्च के फॉर्म में फूड स्टोर रहता है, ये भी चलो लिख ही देते हैं, वैसे तो आपको स्लाइड में लिखा मिल जाएगा, लेकिन स्टिल स्टार्च के फॉर्म में फूड स्टोर रहता है, तो ये एक बेसिक बात है, ठीक है, क्योंकि फूड जो होता है जनरली पेड़ों में स्टार्च ही मिलता है, ठीक है ना, कार्बोहाइड्रेट का फॉर्म है, बायोमोलिक्यूल में आप इसका डिटेल समझोगे। तो एंडोस्पर्म की मैं बात कर रहा था, इस तरह से जो मेल गैमीट है, दो पोलर न्यूक्लियाई, सेकेंडरी न्यूक्लियस बोला था इसको, फ्यूज करेगा, एंडोस्पर्म बनेगा, थ्री एन बनेगा, डेवलपिंग एम्ब्रियो को फूड प्रोवाइड करता है और स्टार्च के फॉर्म में फूड स्टोर रहता है। नेक्स्ट, न्यूक्लियर एंडोस्पर्म तीन तरह के होते हैं, न्यूक्लियर, सेलुलर और हेलोबियल। न्यूक्लियर से स्टार्ट करते हैं, this type of endosperm mostly found in dicot, ठीक है ना। नेक्स्ट पॉलीपेटली ग्रुप में पाया जाता है। Nuclear endosperm is also present in Capsella, क्योंकि कैप्सेला भी एक डाइकॉट है। पॉलीपेटली और डाइकॉट जो प्लांट होते हैं उनके अंदर न्यूक्लियर एंडोस्पर्म पाया जाता है। ये जो एंडोस्पर्म है मोस्ट कॉमनली एंजियोस्पर्म्स में पाया जाता है। इसमें जो मिल्की फ्लूइड है, जो ग्रीन कोकोनट का, क्योंकि देखो आपको पता होगा जो कोकोनट है वो एक्चुअली में दो तरह के एंडोस्पर्म का एग्जाम्पल है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि अगर मैं आपको समझाऊं तो ध्यान से सुनना, ये कोकोनट के बारे में बता रहा हूँ, कोकोनट के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कोकोनट बना रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, तो आपने देखा होगा कोकोनट का एक हार्ड पार्ट होता है सफ़ेद सफ़ेद कलर का, जिसको आप खाते हो। कोकोनट का एक हार्ड पार्ट होता है वाइट वाइट कलर का, जिसको आप खाते हो, जो कि एडिबल होता है। और एक होता है लिक्विड पार्ट, एक होता है लिक्विड पार्ट जो कि इसके अंदर भरा रहता है, है ना। तो ये दो टाइप का आपको चीज़ें मिलती होंगी। एक, एक कोकोनट है और ये कोकोनट जो है इसको आपने बहुत बार, बहुत कॉमन चीज़ है, कई बार देखा होगा। तो ये एक बाहर का वाइट पार्ट रहता है जिसको आप खाते हो, गरी जिसको बहुत कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं, और एक ये लिक्विड पार्ट रहता है। तो एक्चुअली में ये जो लिक्विड पार्ट रहता है, मिल्की फ्लूइड रहता है, ये न्यूक्लियर एंडोस्पर्म का ही एग्जाम्पल होता है। इसमें फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है। इसका फ्री, फ्री न्यूक्लियर डिवीजन का ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, ये पूरा कोकोनट, ठीक है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन का मतलब है कि न्यूक्लियस डिवाइड हो रहा है लेकिन उससे सेल वॉल नहीं बन रही है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है तो मिल्की फ्लूइड न्यूक्लियर एंडोस्पर्म का एग्जाम्पल है। ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। आगे बढ़ते हैं, which is called liquid syncytium. Liquid syncytium बोलने का भी कारण यही है, सिंसाइशियम मतलब बहुत सारे न्यूक्लियस एक पर्टिकुलर लोकेशन पे है।
In Melastoma cytokinesis never takes place so that it always remain nuclear endosperm. तो ये एक प्लांट है मेलास्टोमा, इसमें हमेशा ही न्यूक्लियर एंडोस्पर्म पाया जाता है। नेक्स्ट, ये न्यूक्लियर एंडोस्पर्म बनने की पूरी प्रोसेस यहाँ पे आप सिंपल माइक्रोपाइल और चलाजा एंड के फॉर्मेट में बताया गया है। तो सबसे पहले ये मेल गैमीट आया था, फ्यूज हुआ, इन तीनों का एक बना, फिर इसके बाद ये बहुत सारा माइटोसिस हुआ, बहुत सारा माइटोसिस हुआ, बहुत सारे सेल बनाए। ये फ्री न्यूक्लियर डिवीजन है। क्यों फ्री न्यूक्लियर डिवीजन है? क्योंकि ध्यान से देखना, यहाँ पे न्यूक्लियस तो डिवाइड हो रहा है, यहाँ पे न्यूक्लियस तो बार बार डिवाइड हो रहे हैं, लेकिन सेल वॉल नहीं बन रही है। सेल वॉल बन रही होती तो सेल ऐसे डिवाइड हो गया होता, ठीक है ना। तो सेल वॉल नहीं बन रही है और सेल वॉल ना बनने के कारण ही इसको एफ एन डी हमने बोल दिया और ये इस टाइप से बाद में अरेंज हो जाता है। इसका एक और बेटर डायग्राम वो ये है। एक्चुअली में ये वाला जो डायग्राम है ये आपको एल एन में भी देखने को मिलेगा। ये वाला डायग्राम चीज़ों को ज़्यादा बेटर वे में समझाता है, चीज़ों को ज़्यादा ईजिली एक्सप्लेन करता है। तो देखो दोनों डायग्राम है, पहले इस तरफ के डायग्राम को, क्योंकि ये मुझे काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंट लगता है। ये सबसे पहले आपका प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस फ्यूज हुआ मेल गैमेट के साथ, उसके बाद इस प्रोसेस में आया कि यही वाले सेल जो हैं ये डिवाइड होंगे और बहुत सारे सेल बना देंगे, और फिर उसके बाद बहुत सारा डिवीजन होगा, एम्ब्रियो जो है ऊपर बन ही रहा है। एक खास बात बताऊं मैं आपको, एंजियोस्पर्म की एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है। एंजियोस्पर्म में जो एम्ब्रियो है, ये जो एम्ब्रियो है ना, ये एम्ब्रियो सिर्फ तभी डेवलप होगा जब एक सर्टेन अमाउंट ऑफ एंडोस्पर्म बन चुका है। क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनना क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंजियोस्पर्म में हमेशा ये नियम है कि एम्ब्रियो, जो डेवलपिंग एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो सिर्फ और सिर्फ तभी बनेगा जब थोड़ा सा एंडोस्पर्म बन चुका है। ये कुछ इस तरह की बात है कि खाना पहले रेडी हो जाता है और एम्ब्रियो बाद में आता है फिर, ठीक है ना। तो ये एंजियोस्पर्म की बहुत अच्छी बात है। न्यूक्लियर टाइप का, इस टाइप का आपको एक जनरल डायग्राम देखने को मिलेगा। ये एंडोस्पर्म दिखाया हुआ है ब्लैक ब्लैक कलर से दोनों तरफ, ठीक है ना। तो ये चीज़ समझ में आ रही होगी आपको। और अगर कलरफुल डायग्राम की हम बात करें तो यहाँ पे न्यूक्लियर एंडोस्पर्म इस तरह से डिवाइड होता रहेगा, पूरे में अरेंज हो जाएगा और बाद में फिर पूरे में स्कैटर हो जाएगा। फ्री न्यूक्लियाई है, फ्री न्यूक्लियर का मतलब कि इनके आसपास सेल वॉल या सेल मेम्ब्रेन नहीं बना है, सिर्फ न्यूक्लियस ऐसे ही घूम रहे हैं, इसीलिए इसका नाम न्यूक्लियर, न्यूक्लियस फैल गए हैं ना, पूरे एरिया में फैल गए हैं, घूम रहे हैं, nuclear endosperm. Next is cellular endosperm. Cellular की बात करें तो endosperm found in Gamopetalae. Gamopetalae मतलब जो आपके जिम्नोस्पर्म वगैरह होते हैं, गैमोपेटलस ग्रुप होते हैं, उनमें पाया जाता है। During development each division of primary endosperm nucleus is followed by cytokinesis, यानी कि जैसे ही न्यूक्लियस डिवाइड होगा ना वैसे ही सेल भी डिवाइड हो जाएगा। यहाँ पे जस्ट जो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म था ना कि न्यूक्लियर डिवाइड हो रहा है और उसके बाद सेल, uh, साइटोकाइनेसिस नहीं होगा, लेकिन यहाँ पे हो रहा है, ठीक है ना। So that endosperm remain cellular from the beginning. तो देखो ये यहाँ पे ये प्रोसेस तो पूरी कॉमन है, ये तो ट्रिपल फ्यूजन तक की प्रोसेस है। यहाँ से देखो ये डिवाइड हुआ तो ये जैसे ही डिवाइड हुआ तुरंत सेल मेम्ब्रेन बन गई, ये देखो। लेकिन जबकि अभी न्यूक्लियर में हमने देखा था तो ये नहीं बन रही थी, ठीक है। तो जितने बार ये न्यूक्लियस डिवाइड होगा उतने सेल बन जाएंगे। तो देखो इस टाइप का कुछ अरेंजमेंट, बहुत बेसिक, बहुत सिंपल, इजीली समझ में आने वाला। जितनी बार न्यूक्लियस डिवाइड होगा उतनी बार जो साइटोकाइनेसिस है यानी कि सेल मेम्ब्रेन है वो बनेगी। ये बेसिक सा एक है इस टाइप का। देखो यहाँ पे देखो जैसे ही न्यूक्लियस डिवाइड होगा वैसे ही सेल भी डिवाइड हो जाएगा। और यहाँ पे देखो ये इसका अरेंजमेंट बहुत ही पेक्यूलर है, सिर्फ इसी में पाया जाता है। और आखिरी में ये इस तरह का कुछ दिखेगा, सेलुलर टाइप का होता है। कलरफुल डायग्राम में भी आप देखो तो जैसे जैसे डिवाइड होगा उस टाइप से, और ये आखिरी में पूरा इस तरह से घेर लेगा। इसको सेल्यूलर बोलते हैं। सेल्यूलर बोलने का कारण ये था कि जितनी बार न्यूक्लियस डिवाइड होगा उतनी बार सेल का मेम्ब्रेन बनेगा या फिर साइटोकाइनेसिस होगा। ये चीज़ समझ आई। Last is helobial. Helobial की अगर हम बात करें तो बहुत ही सिंपल सा और बेसिक सा है। During the development of this type of endosperm, first division of primary endosperm nucleus is followed by unequal cytokinesis. बहुत इंपॉर्टेंट। न्यूक्लियर, न्यूक्लियर में क्या हुआ था कि साइटोकाइनेसिस नहीं हुई थी, सेल्यूलर साइटोकाइनेसिस हुई थी। इसमें हेलोबियल अनइक्वल यानी कि साइटोकाइनेसिस हुई भी है लेकिन अनइक्वल हुई है, तो ये हेलोबियल है। पहले इसको एक पार्ट मानते थे सेल्यूलर का ही, लेकिन बाद में इसको अलग से हम पढ़ने लगे। So that the two unequal size cell form, ठीक है ना, दो अनइक्वल साइड सेल बनते हैं और जो माइक्रोपाइल साइड का रहता है वो लार्ज होता है। बहुत ही सिंपल सी बात है। जो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है वो दोनों सेल में होता है और ये मल्टी न्यूक्लिएटेड हो जाता है। यानी कि ये कुछ इस टाइप का होता नहीं है कि एक पुरानी कहावत है हिंदी में कि कौआ चला हंस की चाल तो अपनी चाल भी उसी टाइप का कुछ चीज़ है कि यहाँ पे ये क्या कर रहा है, पहले तो इसने फॉलो किया सेल्यूलर को कि सेल डिवाइड कर दिया। पहले सबसे पहला जो था दो न्यूक्लियस जो है डिवाइड हुए तो सेल वॉल भी बन गई, सॉरी सेल मेम्ब्रेन भी बन गई, लेकिन अनइक्वल थी। और दूसरी चीज़ दोनों में फिर फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो गया, तो ये इसको भी फॉलो कर रहा है और इसको भी फॉलो कर रहा है, कुछ मिक्सचर टाइप का बन गया। Eventually cytokinesis takes place later on so that change into a cellular endosperm. This type of endosperm is found in Helobiaceae monocots में, और ये मोस्ट एडवांस टाइप का है क्योंकि मोनोकॉट्स जो हैं वो मोस्ट एडवांस प्लांट हैं। ये देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, ये सबसे पहले डिवाइड होगा तो अनइक्वल डिवीजन हो रहा है, ठीक है, और उसके बाद दोनों में फ्री न्यूक्लियर डिवीजन हो रहा है, यानी कि इसकी भी कैरेक्टर फ्री न्यूक्लियर डिवीजन और इसकी भी कैरेक्टर के डिवीजन हो रहा है, ठीक है ना। तो उस टाइप में आखिरी में इस तरह का कुछ आपको देखने को मिलेगा। इसमें समझते हैं तो बहुत ही सिंपल सा है, ये दो पार्ट्स में डिवाइड हुआ, ये सिर्फ कलरफुल डायग्राम है और ये सिर्फ आपका ब्लैक एंड व्हाइट डायग्राम, और कोई फर्क नहीं है, ठीक है। तो इसमें देखते हैं कि इस टाइप से ये न्यूक्लियर जो फ्री न्यूक्लियर डिवीजन है वो भी शो कर रहा है और साइटोकाइनेसिस है वो भी शो कर रहा है, और आखिरी में इस टाइप से ये मोनोकॉट्स में होता है। एग्जाम्पल याद रखने हैं आपको।
स्पेशल पॉइंट की अगर मैं बात करूं तो एंडोस्पर्म जो है कुछ एंजियोस्पर्म में एब्सेंट होता है, और के ऑर्किडेसी और पोडोस्टेमेसी में एक्सेप्शनली कुछ ऐसे प्लांट हैं जो डिप्लॉयड एंडोस्पर्म है जबकि ट्रिप्लॉयड होना चाहिए था। एग्जाम्पल ऑइनोथीरा, डायरेक्ट एग्जाम्पल पूछा जाता है नाम से, जैसे कि डिप्लॉयड एंडोस्पर्म किस में पाया जाता है, डायरेक्ट आंसर है। मेज और टोमेटो हो गए, उनमें मोजेक एंडोस्पर्म होता है, एक थर्ड टाइप का होता है, सॉरी फोर्थ टाइप का। The endosperm in betel nut और areca and Annonaceae family is rough surface and it is known as ruminant endosperm. Ruminant endosperm होता है इनमें। ये देखिए डायग्राम आगे इंक्लूड होगा इसमें, ठीक है। तो रूमिनेंट एंडोस्पर्म होता है, जो ड्रिंकिंग पोर्शन है, ये कई बार क्वेश्चन आता है, सेल्यूलर जो, जो एडिबल पोर्शन है कोकोनट का, मैं आपको बता देता हूँ, लिख भी देता हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अल्ट्रा इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जो एडिबल पोर्शन है कोकोनट की यहाँ पे बात हो रही है, जो एडिबल पोर्शन है वो आपका सेल्यूलर एंडोस्पर्म है, और जो आपका लिक्विड पोर्शन है, ठीक है, वो न्यूक्लियर एंडोस्पर्म है। फ्री न्यूक्लियर डिवीजन का ये एग्जाम्पल है, कई बार क्वेश्चन आता है, पचासों बार चीज़ें पूछी जाती हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे जिनको हमने, स्पेशल पॉइंट्स थे जिनको हमने कवर किया। नेक्स्ट फेट ऑफ एंडोस्पर्म की अगर हम बात करें, यानी कि क्या होने वाला है आगे चल के, कि ये जो एंडोस्पर्म बने हैं अलग-अलग टाइप के, ये कितने दिन तक रुकने वाले हैं, परसिस्ट करने वाले हैं। तो कुछ ऐसे होते हैं जिनमें एंडोस्पर्म जो है परसिस्ट करता है, सीड के अंदर भी होता है एंडोस्पर्म, और उनको हम एंडोस्पर्मिक या अल्बुमिनस सीड्स बोलते हैं। कास्टर सीरियल्स कोकोनट इसका एग्जाम्पल है। कुछ में जो एंडोस्पर्म होता है वो पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाता है। अब देखो कोकोनट जो है आपने खुद ही देखा ना, दोनों टाइप का एंडोस्पर्म उसमें प्रेजेंट है। कुछ ऐसे हैं जिनमें पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाता है एम्ब्रियो के अंदर, और कॉटिलेडन्स में वो रिजर्व फूड की तरह स्टोर हो जाता है। उनके एग्जाम्पल हैं पी, बीन्स एंड फ्लावर। ये देखो एग्जाम्पल देखो, बीन्स और कॉर्न दोनों का एग्जाम्पल, जहां पे एंडोस्पर्म रह गया है वो कुछ इस तरह का सीड दिखेगा, और जहां एंडोस्पर्म खत्म है वहां देखो कॉटिलेडन सिर्फ दिख रहा है, कोई एंडोस्पर्म नहीं दिख रहा होगा। कारण ये है कि कॉटिलेडन में ही पूरा फूड आके स्टोर हो गया है, ठीक है। जबकि कैस्टर में देखो तो कैस्टर में आपको यहाँ पे भी एंडोस्पर्म दिख रहा है, यहाँ पे भी, यानी कि जो सीड है सीड में आखिर तक आपको एंडोस्पर्म दिखने वाला है। Next, endosperm become convoluted in areca या सुपारी जिसकी हम बात कर रहे थे, पैसिफ्लोरा, इसको रूमिनेंट एंडोस्पर्म बोलते हैं, इसका एग्जांपल देखेंगे अभी हम। इन एरियाज और date and vegetable ivory the endosperm become very hard, ठीक है ना, नॉट सो इंपॉर्टेंट, कुछ खास नहीं है। The cellulosic hard endosperm of vegetable ivory is use to make बोशंस और अम्ब्रेला हैंडल और बिलियर्ड्स बॉल बनाने का काम करते हैं। Again not so important, billiards ball का एग्जाम्पल एक बार पूछा जरूर गया था इसलिए इंक्लूड किया, वरना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। ये मैं बता रहा था, ये आपके बीटल वो अरेका जो है या सुपारी के नाम से जो फेमस है, तो सुपारी के नाम से जो फेमस है वो उसका इस टाइप का हार्ड एंडोस्पर्म होता है, रुमिनेंट एंडोस्पर्म इसको हम बोल देते हैं। तो ये यहाँ पे पूरा पोर्शन खत्म होता है। नेक्स्ट स्लाइड से हम पढ़ना चालेंगे, चालू करेंगे एम्ब्रियो को। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए इसको जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे development of embryo. Development of embryo जो है दो प्लांट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ना। First one is dicot and another one is monocot. अगर देखा जाए तो दोनों का डेवलपमेंट काफ़ी कुछ सिमिलर है, कुछ जगहों पे डिफरेंस होते हैं, मैं उन डिफरेंसेस को भी अच्छे से समझाऊंगा। स्टार्ट करते हैं with dicot. In angiosperm zygote undergo a resting phase. ये लाइन मैंने लास्ट लेक्चर में भी बताई थी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई है कि जाइगोट जो है एक छोटा सा रेस्टिंग फेज अंडरगो होता है, छोटा सा रेस्टिंग फेज में रहता है। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा एंडोस्पर्म जो है वो पहले बन जाए, उसके बाद वो डेवलप होना स्टार्ट करेगा। जो फर्स्ट डिवीजन है, अब एक्चुअली में ये सारी चीज़ें जो हैं वो सारी की सारी आपकी डायग्राम के थ्रू समझने वाली हैं। मैं बस एक बार आपको समझा देता हूं ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो जाए, वरना ये बाकी की सारी चीज़ें सिर्फ डायग्राम बेसिस पे है और एक बार में समझ में आने वाली है। आपको इसमें से कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा कि टफ है या समझ में नहीं आ रहा। बात ये रहेगी कि हम बेसिक कॉन्सेप्ट से मूव करेंगे। ये वाले डायग्राम अभी ध्यान मत देना, सबसे पहले बेसिक चीज़ों पे ध्यान दो जो एकदम ही बेसिक होती हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम बात करते हैं कि एम्ब्रियो सेक जो है उसका स्ट्रक्चर, बाकी सब चीज़ें डिजनरेट हो जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल साइनर्जिड एंटीपोडल्स, बचेगा क्या? एक बचेगा पूरा का पूरा एंडोस्पर्म। बहुत ही बेसिक बता रहा हूं, बहुत ज्यादा कॉन्सेप्चुअल बता रहा हूं। कॉन्सेप्चुअल जब पढ़ोगे तभी काम बनेगा। यहाँ पे आपका जो था माइक्रोपाइल एंड था इस तरफ, और यहाँ पे चलाजा एंड था, है ना। तो यहाँ पे माइक्रोपाइल एंड पे ये जो आपका जाइगोट है अब वो एम्ब्रियो बन चुका है, क्योंकि काफी सारा एंडोस्पर्म बन चुका है, तो अब एम्ब्रियो भी बन गया। सबसे पहला जो यहाँ पे इवेंट होता है वो होता है एक ट्रांसवर्स डिवीजन होता है, और उस ट्रांसवर्स डिवीजन की वजह से ये नॉर्मल सेल है, ये एम्ब्रियो है, ये यही वाला एम्ब्रियो है जहां पे ये ए लिखा हुआ है। ट्रांसवर्स डिवीजन होगा और ट्रांसवर्स डिवीजन से ये एक्चुअली में फर्क यही है। अब पता है हमको बेवकूफ बनाने के तरीके इस तरह से होते हैं कि एक तरफ तो ये माइक्रोपाइल और चलाजा के फॉर्मेट में हमको बेवकूफ बना लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल जिस तरफ एम्ब्रियोनल सेल होगा उसको हम चलाजा एंड बोलेंगे, और जिस तरफ सस्पेंसर सेल होंगे उसको हम माइक्रोपाइल। फॉर एग्जाम्पल ये माइक्रोपाइल एंड है तो इस तरफ का जो सेल बनेगा, दूसरे कलर से लिख देता हूँ, इस तरफ का जो एक सेल बनेगा उसको हम इस तरफ का जो सेल बनेगा उसको हम सस्पेंसर सेल बोलेंगे और ऊपर का जो सेल बनेगा इसको हम एम्ब्रियोनल सेल बोलेंगे। ये चीज़ समझ आई ना? सवाल उठता है सर क्यों, ये चीज़ आपको कैसे समझ आई? एक्चुअली में टर्मिनोलॉजी में हमको फंसने की जरूरत नहीं है, मैं बताता हूँ डायरेक्ट कॉन्सेप्ट क्या होता है। यहाँ एंडोस्पर्म है, पूरे इस एरिया में क्या है, एंडोस्पर्म, और एंडोस्पर्म हमको किसको देना है, एम्ब्रियो को। तो ऑब्वियस सी बात है जो एंडोस्पर्म की तरफ डिवाइड होगा उसी को एंडोस्पर्म की तरफ जो डिवाइड होगा उसी को हम एम्ब्रियोनल सेल बोलेंगे, क्योंकि उसी को फूड की जरूरत है। ये चीज़ समझ आए? बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट। एक सेल है, डिवाइड होना था, क्या बोला मैंने, एक सेल है, डिवाइड होना था, ठीक है। बहुत बेसिक कॉन्सेप्ट से काम करेंगे हम, कोई जल्दबाजी नहीं है। ये एक सेल है, इसको डिवाइड होना था, ठीक है, ये, ये वाला, इसको डिवाइड होना था। तो अब पूछा ये है कि एक सस्पेंसरी होगा, एक एम्ब्रियोनल होगा, कौन सा सस्पेंसरी कौन सा एम्ब्रियोनल? मैंने बोला ये एम्ब्रियोनल है और दूसरा सेल सस्पेंसरी होगा। कारण ये है एम्ब्रियोनल जो है उसी को हमको खाना देना है, तो वो एंडोस्पर्म की तरफ डिवाइड होगा और ये ऊपर चलता जाएगा। तो ये बहुत ही बेसिक सा कॉन्सेप्ट है जिसको आप समझ सकते हो। ट्विस्ट यहाँ पे ये होता है कि ये लोग जस्ट इसका उल्टा बना देते हैं डायग्राम, चलाजा वाले को इनने नीचे बता, बना दिया और माइक्रोपाइल वाले को ऊपर बना दिया। तो बच्चे जो है ये डायरेक्शन में कंफ्यूज हो जाते हैं, वो हमेशा परेशान रहते हैं। तो इसलिए मैं मना करता हूँ ये वाले डायग्राम इस तरह से मत देखा करो, देखने का तरीका बेसिक कॉन्सेप्ट लगाओ। तो देखो अब क्या होगा, अब सेम वही प्रोसेस होगी जो यहाँ पे दिखाई हुई है, बस आपका जो डायरेक्शन है वो थोड़ा सा इस तरह से आपको समझना। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये बोला कि डिवीजन हो गया, डिवीजन होने के बाद दो सेल बनेंगे, लेकिन ये दोनों सेल आपस में डिवाइड नहीं हुए। डिवाइड मतलब समझ रहे हो ना, आपस में अलग-अलग नहीं हुए, ऐसे चिपके हुए, ये वाली सिचुएशन। नीचे का जो सेल है एक्चुअली में, और एकदम ही बेसिक से अगर मैं चालू करूं, बहुत ही ज़्यादा बेसिक से, मेरे ख्याल से आपको ये समझ आ गया होगा। तो थ्योरीज चालू करते हैं क्योंकि ऊसफेयर बनाना पड़ेगा, आपको चीज़ें समझानी पड़ेगी, तो बेसिक स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला जो सेल बनेगा एक्चुअली में क्या था, जो एम्ब्रियोनल जाइगोट था ना, जाइगोट एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो बनने के बाद वो थोड़ा सा फूड उसने एब्जॉर्ब किया और स्वेल हो गया। क्या बोला मैंने, जो एम्ब्रियो बना, अब ये मैं शुरुआत से पूरी चीज़ समझा रहा हूँ। एम्ब्रियो बना, एम्ब्रियो ने फूड एब्जॉर्ब किया और एक अपने आसपास लेयर बना ली, तो इसी को हमने क्या नाम दे दिया, ऊसफेयर। ऊसफेयर में ट्रांसवर्स डिवीजन हुआ, आपको भी पता है, एक नीचे का सेल होगा जिसको सस्पेंसर सेल बोला, एक ऊपर का सेल होगा जिसको हमने एम्ब्रियोनल सेल बोला, ठीक है। नेक्स्ट, अब दोबारा से डायग्राम पे आते हैं, ये बेसिक खत्म हो गया, दोबारा से डायग्राम पे आते हैं क्योंकि पूरा का पूरा कॉन्सेप्चुअल है, पूरा का पूरा डायग्राम बेस्ड है। तो कुल मिला के नेक्स्ट जो स्टेप होगी उसमें क्या होगा, अब इसका मुझे डेवलपमेंट करवाना है। अब इसका मुझे क्या करवाना है, डेवलपमेंट। क्यों? क्योंकि जो एम्ब्रियो सेल है, जो एम्ब्रियो वाला सेल है, ये वाला, इसको फूड चाहिए, इसको फूड चाहिए तो ये और आगे ग्रो करेगा और आगे बढ़ेगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरी यही रहती है हमेशा कि इनका जो डायग्राम है ये अगर सीधा बना होता तो मेरे ख्याल से चीज़ें ज़्यादा आसान होती, बजाय कि यहाँ पे इतना कॉम्प्लेक्स बनाने के। ठीक है, तो अपन आगे अपना पढ़ना स्टार्ट करते हैं। क्या होगा, आसपास का जो एम्ब्रियो है वो धीरे-धीरे खत्म हो रहा होगा। यहाँ पे नीचे का जो सेल है ये एक्चुअली में एक स्पेशल स्ट्रक्चर गेन कर लेगा। ये सस्पेंसर सेल था ना, मुझे कैसे पता ये सस्पेंसर क्यों, क्योंकि मैं ये माइक्रोपाइल और इसको चलाजा बोल रहा हूँ। ठीक है, तो ये सस्पेंसर सेल था ना, यही थोड़ा सा एक बोलते नहीं, क्योंकि इसको बेस बनाना है तो थोड़ा फैल गया, थोड़ा सा क्या हो गया, फूल गया। और इसी को मैंने हॉस्ट्रल बोला, जो कि यहाँ पे लिखा है ना हॉस्ट्रल सेल, इसी को मैंने हॉस्ट्रल सेल का नाम दे दिया। क्यों? क्योंकि ये वही सस्पेंसर सेल है जो हल्का सा बस फूल गया है, दैट्स इट. आपका दोस्त अगर फूल जाए, मोटा हो जाए तो रहेगा तो आपका ही दोस्त। नेक्स्ट, जो एम्ब्रियो है वो मैं दूसरे कलर से बनाता हूँ, ये बहुत अच्छा रहेगा कि आप दूसरे कलर से देखो इसको। ये रहा एम्ब्रियो, ठीक है, ये डेवलप होता जा रहा है, ये जैसे जैसे ऊपर चलता जा रहा है पूरा एंडोस्पर्म जो है अपना कंज्यूम करते जा रहा है। सस्पेंसर सेल का इकलौता काम है कि जो एम्ब्रियो है उसको फूड तक पहुंचाना। सस्पेंसर सेल का इकलौता काम है जो एम्ब्रियो है उसको फूड तक पहुंचाना। और आप देख रहे होगे सस्पेंसर सेल में लगातार डिवीजन हो रहा है। ये आपका एम्ब्रियो वाला पोर्शन है जो वायलेट कलर से, और ये हॉस्टल सेल जो कि बेस बना रहा है, ठीक है ना, ये बेस है, ये बेस है, ये भी बेस है और ये भी बेस है। ये चीज समझ आई, बहुत बेसिक सी चीज है। ये जो है ये फूड एब्जॉर्ब करता जा रहा है और डिवाइड होता जा रहा है। सवाल ये उठता है सर ये बताओ सस्पेंसर सेल में डिवीजन कैसा होगा, एम्ब्रियोनल सेल में डिवीजन कैसा होगा? मैंने बोला सस्पेंसर सेल में जो डिवीजन होगा वो ट्रांसवर्स होगा। आपने पूछा सर क्यों होगा ट्रांसवर्स, कॉन्सेप्ट समझाओ। ट्रांसवर्स होने का कारण ये है कि आप ध्यान से देखो, ट्रांसवर्स मतलब ऐसा ऐसा डिवीजन, नंबर ऑफ लेयर बढ़ानी, नंबर ऑफ लेयर बढ़ाने से क्या होगा, दो सेल डिवाइड होंगे चार हो जाएंगे, डिवाइड होंगे आठ हो जाएंगे, डिवाइड होंगे सोलह हो जाएंगे, यही काम तो करना है। और यहाँ पे भी देखो ट्रांसवर्स डिवीजन हो रहा है तो ऐसी लेंथ बढ़ती जा रही है। और ऐसी बढ़ाने का फायदा क्या है कि एम्ब्रियो को पूरा फूड मिलते रहना चाहिए। ये चीज समझ आई ना। लेकिन एम्ब्रियो में कैसा होगा, एम्ब्रियो में डिवीजन होगा वर्टिकल। एम्ब्रियो में डिवीजन कैसा हो, ऐसा वर्टिकल, वर्टिकल डिवीजन होगा। तो उससे क्या होगा, ये देखो, देख रहा है ना, वर्टिकल डिवीजन हो रहा है। यहाँ पे मेरे ख्याल से आपको डायग्राम उतना क्लियर नहीं होगा, नहीं तो ये वर्टिकल और इस टाइप का डिवीजन होता है, ठीक है ना। तो मेनली वर्टिकल डिवीजन होगा और ये ऐसा फूलता जाएगा, पूरा ऐसा गोल गोल होता जाएगा। जो नेक्स्ट स्टेज होगी इसके जस्ट बाद वाली, इसके जस्ट बाद वाली, अब क्या होगा, आसपास के जो इसका फूड मटेरियल है वो खत्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि आसपास का तो उसने पूरा कवर कर लिया है, ठीक है। ऐसा गोल स्टेज थी और गोल स्टेज में इसने आसपास के अपने पूरा खत्म कर लिया। तो अब ये क्या करेगा, क्योंकि ये डायकॉट है, ये मत भूलना ये क्या है, डायकॉट, यानी कि दो कॉटिलेडन। तो अब ये एक एक लोकेशन से बाहर निकलना चालू करेगा। तो ये सब बिल्ली जैसा नहीं दिखेगा, थोड़ी देर बाद, जस्ट थोड़ी देर बाद हार्ट शेप दिखना चालू हो जाएगा। जस्ट थोड़ी देर बाद ये हार्ट शेप दिखना चालू हो जाएगा और जो हार्ट शेप दिखेगा वो कुछ ऐसा ऐसा दिखना चालू हो जाए, ठीक है ना। तो ये देख रहे हो हार्ट शेप स्टेज आ रही है एम्ब्रियो की, और उसका आने का कारण ये है, क्यों? क्योंकि ये एम्ब्रियो जो है वो डाइकॉट है, तो दो कॉटिलेडन होने हैं, इस वाले एरिया को हम प्लूम्यूल बोल देंगे, ठीक है, और ये दो उसके कॉटिलेडन। तो थोड़ी देर और डेवलप होगा, बहुत सारा डेवलपमेंट होने के बाद कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होगा, सस्पेंसरी सेल ऐसे ही होंगे, हॉस्टल सेल ऐसे ही होंगे, रेडिकल जो है वो ये ऊपर वाला पोर्शन बनाने का काम करेगा, ये वाला जो एरिया होगा रेडिकल बनाने का काम करेगा, कॉटिलेडन ये ऊपर वाला जो पोर्शन है ये बना लेंगे। नेक्स्ट अगर आपसे कोई सवाल पूछे, क्योंकि इस सेल के ऊपर एक बार सवाल आ गया था, इसको हाइपोफिजियल सेल बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे शायद लेबलिंग भी होगी इधर ही कहीं, नहीं होगा तो वहां पे लिखा होगा, ठीक है। तो ये बेसिक सी चीज होती है जो आपको एटलीस्ट आनी चाहिए, तो इसको पढ़ लेते हैं एक बार, ठीक है। तो उस फेयर था डिवाइड हो गया था, उसके बाद ट्रांसवर्स डिवीजन हाइपोबेसल सेल जिसका मैंने नाम बताया था, जस्ट उसके नाम हाइपोबेसल सेल होता है राइज टू रेडिकल, और hypocotyl and epibasal cell give rise to two cotyledons. जो हाइपोकोटाइल है और एपीबेसल सेल है वो आपके कॉटिलेडन्स बनाने का काम करते हैं and plumule of the embryo. Next एक एक्सिस, एक्सिस प्रेजेंट होती है। एक्सिस अगर मैं बताऊं तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, एक बार में समझ में आने वाली है। एक्चुअली में प्लूम्यूल और रेडिकल को कनेक्ट करने के लिए, प्लूम्यूल और रेडिकल को कनेक्ट करने वाली जो लाइन होती है ना, वही एम्ब्रियोनल एक्सिस होती है, जो कुल मिला के प्लूम्यूल और रेडिकल को कनेक्ट कर रही है, एक लाइन में खींच रही है, ठीक है। ये चीज समझ में आई ना। तो एम्ब्रियोनल एक्सिस क्या है? Axis present between plumule and radicle is called embryonal axis. इसको टाइगलम भी बोलते हैं और ये मेन एम्ब्रियोनल एक्सिस भी कहलाती है। The only micropyle of ovule remain unchanged and also present in seed. जैसा कि मैंने बताया था ना, ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट का काम करेगा, ये अच्छा पॉइंट है। कुछ फ्रूट में पार्थेनोकार्पी होती है, यूजलेस होती है। अब ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो एक बार आ गया था, इसीलिए मैंने इसको इंक्लूड किया। एक बार पूछा गया था एम्स में कि वो कौन सा फ्रूट है जिसमें हम पार्थेनोकार्पी करवाएंगे तो हमारा ही नुकसान है, पोमेग्रेनेट। क्योंकि पार्थेनोकार्पी मतलब सीड हटा दो, और आपके अनार में होता ही क्या है, पूरे सीड होते हैं, तो पूरा सीड गायब हो जाएगा तो वेयर is the pulp वाला गाना गाते रह जाओगे बस। तो ये चीज़ समझ में आई ना। अगर किसी फ्रूट में सिर्फ सीड ही सीड है और उसी को खाया जाता है, जैसे अनार, तो आप पार्थेनोकार्पी करके उसके सारे सीड ही हटा रहे हो, उसके बीज ही हटा रहे हो, तो उस फ्रूट में कुछ बचेगा भी नहीं। तो ये डाइकॉट का डेवलपमेंट था, सेम एज मोनोकॉट का डेवलपमेंट होता है, बहुत सारे सिमिलैरिटी होते हैं, कुछ बस एक दो छोटे मोटे डिफरेंस होते हैं। और अगर मैं आपको बताऊं तो आपको इसका डेवलपमेंट पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको ये डायग्राम मेमोराइज करने की ज़रूरत है। ये डायग्राम आपको पूरा आना चाहिए, जो मोनोकॉट का डायग्राम है ये पूरा आना चाहिए, पता नहीं पचासों बार ये पूछ लिया गया है कि मोनोकॉट के एक कॉटिलेडन का नाम क्या है, दैट इज स्कूटलम, या फिर ये पूछ लेते हैं कि ग्रास के कॉटिलेडन का नाम बताओ, क्योंकि ग्रास फैमिली में ये पाया जाता है, मोनोकॉट का एग्जाम्पल है, पचासों बार क्वेश्चन आया। एक सेकंड इसका कॉटिलेडन है जो इल डेवलप होता है, दैट इज एपिब्लास्ट। तो ये डायग्राम अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, ncert का डायग्राम है, पचासों बार आ चुका है। यहाँ तक आप देखोगे सारी चीज़ें सेम है, बस फर्क इतना होगा कि ये जो प्लूम्यूल और कॉटिलेडन्स हैं, ये प्लूम्यूल इस टाइप से कुफ बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, जो एम्ब्रियो है वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाएगा, दो पार्ट्स में डिवाइड नहीं होगा क्योंकि ये डाइकॉट नहीं है। बाकी इसमें कोई खास डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, छोटे-मोटे डिफरेंसेस रहते हैं मोनोकॉट के अंदर और डाइकॉट के अंदर डेवलपमेंट में। आपको अगर मैं पर्सनली सजेस्ट करूं तो मोनोकॉट का डेवलपमेंट नहीं पूछा जाता है, मत याद करना। यहां तक का डेवलपमेंट पूछा जाता है। ये भी पूछा जाता है कि हार्ट शेप एम्ब्रियो किस में मिलता है, तो हार्ट शेप एम्ब्रियो डाइकॉट में मिल रहा था ना, जैसा कि मैंने बताया था आपको, हार्ट शेप एम्ब्रियो डाइकॉट में मिल रहा था। तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मोनोकॉट के ऊपर सिर्फ ये स्कूटलम और उसका जो एम्ब्रियोनल सीड है, सीड की अगर मैं बात करूं प्रॉपर, तो उसके ऊपर क्वेश्चन आता है, इनसे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं बनता है। ये दोनों का एक कंपैरिजन डायग्राम, ये दोनों डायग्राम आपको पूरे के पूरे याद होने चाहिए। अब पोस्ट फर्टिलाइजेशन कौन सी चीज़ किस में डेवलप हो जाती है, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछी गई है। जैसे कि ओवरी फ्रूट बनाता है, ओव्यूल सीड बनाता है, ओवरी की वॉल पेरिकार्प, पेरिकार्प फ्रूट के ऊपर की वॉल, <clears throat> इंटीग्यूमेंट सीड कोट बनाते हैं, आउटर टेस्टा बनाता है, इनर टेगमन बनाता है, न्यूसेलस मोस्ट इंपॉर्टेंट डिजनरेट हो जाता है, लेकिन जिसमें प्रेजेंट है पेरिस्पर्म, जिंगाबरेसी, ब्लैक पेपर बीट, याद है ना। एक्सेल एम्ब्रियो बनाता है, सेकेंडरी न्यूक्लियस एंडोस्पर्म बनाता है, साइनर्जिड एंटीपोडल डिजनरेट हो जाते हैं, चलाजा और हीलम जो है वही रहते हैं, फुनिकल जो है स्टॉक ऑफ द सीड और माइक्रोपाइल माइक्रोपाइल ही रहता है। तो ये दोनों चीजें याद होनी चाहिए आपको। नेक्स्ट, कौन कितनी प्लॉइडी लेवल का है, ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कई बार प्लॉइडी लेवल के क्वेश्चंस आने लगे हैं, पूछने लगे हैं आजकल, रिसेंट है। जाइगोट टू एन होगा, एम्ब्रियो टू एन होगा, एंडोस्पर्म टू एन होगा। समझने वाली बात यह है कि सिर्फ एक एंडोस्पर्म है जो थ्री एन है, ठीक है, और उसका भी कारण मैं आपको समझा चुका हूँ। तो सिर्फ एंडोस्पर्म थ्री एन है, बाकी ये जितने भी स्ट्रक्चर लिखे हुए हैं ये आप खुद नोट कर लेना, ये सारे के सारे स्ट्रक्चर टू एन हो गए, क्योंकि ये प्लांट का पार्ट है इसलिए टू एन होंगे। एंडोस्पर्म के साथ ट्रिपल फ्यूजन हुआ था इसीलिए वो थ्री। बाकी आप मेल गैमेट देखो, साइनर्जिड देखो, एंटीपोडल्स देखो, एक्सेल देखो, पोलर न्यूक्लियाई देखो, सारी चीज़ें मैक्सिमम जो है एम्ब्रियोसेक वगैरह ये सब एन है। पोलर न्यूक्लियाई जो है एन प्लस एन है, क्योंकि दो होती हैं पोलर न्यूक्लियाई इसीलिए। तो ये भी आप खुद नोट डाउन कर लेना, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे difference between self pollination and cross pollination. Start करते हैं। Pollen grain are transferred to stigma of same and genetically similar flower, उसको हम सेल्फ पोलिनेशन बोलेंगे। या तो flower सेम हो या फिर सेम प्लांट का हो तो सेल्फ पोलिनेशन, और अगर टू डिफरेंट प्लांट्स हैं ऑफ सेम स्पीशीज और पोलन ग्रेन का ट्रांसफर हुआ है तो उसको हम क्रॉस पोलिनेशन बोलेंगे। नेक्स्ट, एंथर और स्टिग्मा जो है मैच्योर साइमल्टेनियसली होंगे, ऑब्वियस सी बात है, सेल्फ पोलिनेशन है, दोनों को साथ साथ में मैच्योर होना पड़ेगा।
क्रॉस पोलिनेशन में अलग-अलग टाइम पे मैच्योर होना ज़रूरी है ताकि अगर बाय चांस पोलन ग्रेन गिरे भी किसी एक के ऊपर तो वो उसको पोलन ट्यूब ना बनवाए, ठीक है ना। Next, it is, uh, it occur in open as well as closed flower, दोनों में होता है, जबकि अगर मैं बात करूं तो सिर्फ ओपन flower में ही क्रॉस पोलिनेशन पॉसिबल है। It is very economical for plant, easy है, इकोनॉमिकल है, ये इकोनॉमिकल नहीं है क्योंकि प्लांट को बहुत सारे पोलन ग्रेन प्रोड्यूस करने पड़ते हैं। एक्सटर्नल एजेंसीज जो हैं वो इसमें रिक्वायर नहीं है क्योंकि सेल्फ है, खुद से ही कर लेगा। यहाँ पे इंसेक्ट की ज़रूरत पड़ेगी, पोलिनेटिंग एजेंट की हमको ज़रूरत पड़ेगी। यंग वन जो है वो होमोजाइगस होते हैं, होमो मतलब सेम जाइगोट होता है, काफ़ी कुछ सिमिलर जेनेटिक, जेनेटिक सिमिलैरिटी पाई जाती है, लेकिन यहाँ पे वेरिएशन पाया जाता है, बिल्कुल भी होमोजाइगस नहीं होते हैं। Last point, it produce pure line because of the non occurrence of genetic recombination. Pure line produce करता है क्योंकि किसी भी तरह कोई जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन देखने को नहीं मिलता। यहाँ पे जस्ट अपोजिट बहुत अच्छा जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा वेरिएबिलिटी देखने को हमको मिलती है। नेक्स्ट इसी को हम कंटिन्यू करें तो इसमें हमने देखा है कि it can not eliminate harmful trait, क्योंकि जो हार्मफुल ट्रेट है वो तो दोनों के ऑलरेडी एक ही में इकट्ठे होते जा रहे हैं ना। ये जब मैंने इनब्रीडिंग डिप्रेशन बताया था ये कुछ वही वाली बात, लेकिन यहाँ पे आप हार्मफुल इफेक्ट को एलिमिनेट कर सकते हैं। जो यूजफुल कैरेक्टर है वो प्रिजर्व हो जाते हैं, यहाँ पे कुछ खास प्रिजर्व नहीं होते। ये फायदेमंद तो है, सेल्फ पोलिनेशन हो गया, Sexual Reproduction हो गया, लेकिन सिर्फ तीन चार जनरेशन तक, उसके बाद हमको तकलीफ ही देगा। नो एडेप्टेबिलिटी, कई बार अपन ये पॉइंट पढ़ चुके हैं, कई बार इसका रीजन समझा चुका हूँ, जो पुराने वीडियोस हैं उनमें बहुत अच्छे से मैंने इसको समझाया है, लेकिन इसमें एडेप्टेबिलिटी बिल्कुल पाई जाती है। It can not introduce new trait, obvious सी बात है। जो जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन है वही नहीं हो रहा है तो नए ट्रेट आएंगे ही कहाँ से। लेकिन यहाँ पे क्रॉस पोलिनेशन है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन है, वेरिएशन है और नए ट्रेट भी मिलते हैं। डिजीज रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, एडेप्टेबिलिटी और डिजीज रेजिस्टेंस मैंने बहुत अच्छे से समझाया था, यहाँ पे डिजीज रेजिस्टेंस अच्छा देखने को मिलेगा। यील्ड डिक्रीज हो जाएगी कुछ टाइम के बाद, तुरंत नहीं होगी, काफ़ी टाइम के बाद, लेकिन यहाँ पे यील्ड इंक्रीज हो जाएगी। It does not help in the development of new species, obvious सी बात है, वेरिएशन बिल्कुल भी नहीं है, वेरिएशन नहीं होगा तो नई स्पीशीज बनेगी कैसे, क्योंकि नई स्पीशीज हमेशा एवोल्यूशन और वेरिएशन की वजह से बनती है। तो यहाँ पे आपको नई स्पीशीज देखने को मिल सकती है क्योंकि वेरिएशन भी है और वेरिएशन आगे चल के एवोल्यूशन करवाएगा, जिससे कि नई स्पीशीज देखने को मिलती है। I hope आपको ये शॉर्ट वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between embryo and endosperm. अगर मैं आपको समझा दूं कि इनका मीनिंग क्या है तो मैं आपको पहले ही बता दूं, मैं आपको कम से कम दस डिफरेंशिएट बिटवीन पढ़ाने वाला हूं और वो जो दस के दस डिफरेंशिएट बिटवीन है वो इस चैप्टर के बेसिक अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए।
ये चीज़ें आप बोर्ड एग्जाम में लिखने के लिए भी आराम से, ये बिल्कुल फीजिबल हैं, सारे पॉइंट सही हैं, आप लिख के आ सकते हो। अगेन अगर मैं आपको बताऊं तो मैं नीट के हिसाब से आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए, फॉर एग्जांपल एम्ब्रियो और एंडोस्पर्म का जब डिफरेंस आपको पता चलेगा तो आपकी बेसिक अंडरस्टैंडिंग एमसीक्यू सॉल्व करने की स्पीड बढ़ेगी, इस वजह से पढ़ा रहा हूँ। स्टार्ट करते हैं, it is form by fertilized egg या फिर सिनगेमी। एम्ब्रियो जो है सिनगेमी से बनता है, ये ट्रिपल फ्यूजन से बनता है जैसे कि हमने देखा था। जिसको ये चीज़ें नहीं पता है, फॉर एग्जांपल एम्ब्रियो एंडोस्पर्म, पहले जाके डबल फर्टिलाइजेशन देखेगा तब ये वीडियो देखे, तब उसको समझ आएगा। Next, it is always diploid structure. हमको पता था एक मेल गैमीट और एक एग सेल कंबाइन होता है, डिप्लॉयड स्ट्रक्चर है। यहाँ पे दो पोलर न्यूक्लियाई टू एन हो गया और एक मेल गैमीट थ्री एन, तो ट्रिप्लॉइड स्ट्रक्चर है। ये नए प्लांट को गिव राइज देता है, नया प्लांट बनाता है। ये जबकि एक फूड है, एक खाने का जो एम्ब्रियो है उसका खाना है एंडोस्पर्म, ठीक है ना। तो खाना वो भी किस फॉर्म में, स्टार्च के फॉर्म में। तो ये सिर्फ एंडोस्पर्म जो है वो सिर्फ खाना है, फूड है एम्ब्रियो के लिए। कॉटिलेडन हो गए, प्लीम्यूल हो गए, रेडिकल हो गए, फॉर्म होते हैं एम्ब्रियो के अंदर, लेकिन यहाँ पे ओनली एंडोस्पर्मिक सीड ही जो एक स्ट्रक्चर है जो आगे कैरी ऑन होने वाला है, वरना इसका कोई भी अलग से ऐसा कोई स्ट्रक्चर नहीं है। जैसे कि प्लीम्यूल हो गया, कॉटिलेडन हो गया, रेडिकल हो गया, ये सब एम्ब्रियो ही बनाता है। ऐसे एंडोस्पर्म कोई स्ट्रक्चर नहीं बनाता है, बाय चांस सीड में प्रेजेंट रहेगा, नहीं भी हो सकता है। Embryo is present in seed, obvious सी बात है एम्ब्रियो ही मेन कंटेंट होता है सीड का, लेकिन ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। एम्ब्रियो जो है डाई हो जाता है in the absence of endosperm, यानी कि एंडोस्पर्म इसके लिए खाना है, एक बहुत ही ज़्यादा वाइटल चीज़ है। Endosperm does not die in the absence of embryo, obvious सी बात है। Germination of seed take place, लेकिन इसका कोई जर्मिनेशन नहीं होता है, एम्ब्रियो का कोई भी जर्मिनेशन नहीं होता है। नेक्स्ट इसी सेम दूसरा जो एग्जाम डिफरेंस बिटवीन है इसको भी हम यही इंक्लूड कर लेते हैं। That is the difference between epigeal germination and hypogeal germination. जो कॉटिलेडन है come above the surface of the soil, तो इसको हम जर्मिनेशन, क्योंकि सरफेस ऑफ द सॉइल है, मिट्टी के ऊपर आ चुके हैं, इसको मैं बाद में बहुत अच्छे से समझाने वाला हूँ डायग्राम के साथ, लेकिन फिलहाल डिफरेंशिएट बिटवीन अब अभी आप याद करो। जो इनके कॉटिलेडन है सरफेस के ऊपर आ गए तो एपीजियल, जीएल मतलब जो जियो है, जियो मतलब किससे निकल के आया आपका, अर्थ से, ठीक है, तो अर्थ के ऊपर, और ये क्या है, अर्थ के अंदर, तो कॉटिलेडन अर्थ के ऊपर होंगे या कॉटिलेडन अर्थ के अंदर होंगे। Due to growth of hypocotyl, plumule and cotyledon pushed above the ground. तो हाइपोकोटाइल की वजह से जो प्लूम्यूल और रेडिकल हैं, सॉरी कॉटिलेडन्स हैं, वो प्लूम्यूल और कॉटिलेडन ऊपर पुश हो जाएंगे, ऊपर उनको धक्का लगेगा हाइपोकोटाइल की वजह से, और वो जो सॉइल है उसके बाहर आ जाएंगे। नेक्स्ट इसकी अगर मैं बात करूं, due to very less growth of hypocotyl, यहाँ पे जो हाइपोकोटाइल है उसकी ग्रोथ नहीं हो रही है, वो पुश नहीं कर पा रहा है, ऊपर धक्का नहीं दे पा रहा है, तो ये जो है अंदर ही रह जाएंगे, कॉटिलेडन्स अर्थ के अंदर ही रह जाएंगे।
Growth of epicotyl does not takes place, यहाँ पे एपिकोटाइल की ग्रोथ नहीं होती है। Due to high growth of epicotyl, plumule comes above the ground and cotyledon remain inside the ground. बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एपिकोटाइल काफी अच्छा ग्रो करता है और एपिकोटाइल डायग्राम अच्छे से देखना, उसके बाद ये सब समझ आएगा। तो एपिकोटाइल बहुत अच्छा ग्रो करता है, तो उसकी वजह से प्लूम्यूल तो, प्लूम्यूल तो जो है वो बाहर आ गया, लेकिन कॉटिलेडन बाहर नहीं आ पाते, इसलिए तो हाइपोजियल है कि कॉटिलेडन अर्थ के अंदर रह गए। Cotyledon become green and perform leaf like function यहाँ पे एपिकोटाइल में, लेकिन यहाँ पे cotyledon remain under the soil and perform does not perform leaf, leaf like function, ठीक है। Cotyledon is responsible to form first leaves, then after dries and fall on the ground, ठीक है ना। पहले फर्स्ट लीफ बनाएगा फिर ड्राई हो जाएगा। यहाँ पे कॉटिलेडन, कॉटिलेडन जो है वो डिकम्पोज हो जाएगा इनसाइड द सॉइल। तो आई होप आपको ये बेसिक डिफरेंसेस पसंद आए होंगे। अगर आपको ये डिफरेंस पसंद आए इसको जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between monocot seeds and dicot seeds. मैं आपको एक स्टूडेंट पहली चीज बता दूं, क्या होगा कि हम लोग एक्चुअली में जितने भी डिफरेंस बिटवीन हैं इस चैप्टर के वो सब एक के बाद एक पढ़ने वाले हैं। कम से कम आपके 9 से 10 वीडियो लेक्चर इस चीज पे बनेंगे जहां मैं आपको अलग-अलग डिफरेंशिएट बिटवीन पढ़ाऊंगा। स्टार्ट करते हैं मोनोकॉट सीड और डाइकॉट सीड से। सबसे पहले मोनोकॉट मतलब सिंपल सी बात है, उसमें मोनो, मोनो मतलब कितने होते हैं? Single, one. मोनो मतलब होता है वन, सिंगल, ठीक है। और कॉटिलिडन मतलब होता है कि एक उसका कॉटिलिडन। देखो दो तरीके होते हैं कॉटिलिडन शब्द को समझने के। पहला तरीका यह होता है कि वो सीड, वो बीज जो दो हिस्सों में डिवाइड हो जाते हैं उनको हम डाइकॉट बोलते हैं, और जो दो हिस्सों में डिवाइड नहीं होते हैं उन सीड्स को हम मोनोकॉट सीड्स बोलते हैं। दूसरा तरीका यह है कि जो पहली पत्तियां निकलती हैं वो मोनोकॉट में एक पत्ती निकलती है और डाइकॉट में दो पत्तियां निकलती हैं। तो बेसिक्स अब समझ में आ गया, आगे बढ़ते हैं। Only single cotyledon is present. Single मतलब एक ही कॉटिलेडन, मोनो शब्द का मतलब ही सिंगल होता है, ठीक है। नेक्स्ट, इसमें ऑब्वियस सी बात है दो कॉटिलेडन प्रेजेंट होंगे, नाम डाई, डाई शब्द का मतलब ही टू होता है। Next, generally cotyledon is thin and papery. जो मोनोकॉट का कॉटिलेडन होगा वो बहुत ज्यादा थिन होगा, पेपरी पतला होगा एकदम। और यहाँ की अगर मैं बात करूं तो ये डाइकॉट में जो कॉटिलेडन्स होते हैं वो काफी ज्यादा थिक होते हैं। आपको मैंने बताया था कि एंडोस्पर्म कई बार एब्जॉर्ब भी कर लेते हैं और बहुत ज्यादा थिकनेस अपनी बढ़ा लेते हैं। Next, generally seeds are endospermic, ठीक है। एंडोस्पर्मिक शब्द का मतलब मैंने क्या बताया था कि इन सीड में एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा। मैंने क्या बोला था, इन सीड्स में एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा। नेक्स्ट अगर मैं इनकी बात करूं, ये नॉन एंडोस्पर्मिक होती हैं, लेकिन कभी-कभी, डाइकॉट सीड की बात कर रहा हूं, नॉन एंडोस्पर्मिक होती हैं लेकिन कभी-कभी एंडोस्पर्मिक हो सकती हैं, ठीक है ना। तो यहां पे कोई श्योरिटी नहीं है।
कॉटिलिडन को हम स्कूटलम बोलते हैं। मैंने आपको डायग्राम बताया था, ग्रास का बना हुआ है। मैंने आपको बताया था कि ग्रास का जो डायग्राम है वो हर हालत में आपको पूरा याद होना चाहिए। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, एम्ब्रियो का डायग्राम डायकॉट मोनोकॉट दोनों का इंपॉर्टेंट। डायकॉट का इसलिए इंपॉर्टेंट है कि उसकी लेबलिंग पूछी जाती है, चाहे आप बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हो चाहे नीट की। और मोनोकॉट का इसलिए जरूरी है क्योंकि उसमें स्कूटलम और एपीब्लास्ट जो नीचे था ना, एक छोटा वाला कॉटिलेडन, दोनों की लेबलिंग पूछी जाती है। तो स्कूटलम इकलौता कॉटिलेडन है जो कि ग्रास फैमिली में आपको देखने को मिलता है, या जनरली मोनोकॉट के कॉटिलेडन को हम स्कूटलम ही बोल देते हैं। यहां पे not called by this name या किसी भी स्पेशल नेम को हम नहीं देते हैं। जो डायकॉट की सीड याद है आपको, कुछ इस टाइप का था, उसके बाद दो कॉटिलेडन उसके निकले हुए थे इस टाइप के, तो हम उसको कोई भी स्पेशल नाम अलग से नहीं देते हैं, जो इन जनरल कॉटिलेडन नाम है उसी से बोलते हैं। In seed plumule is covered by coleoptile. Plumule कौन सा? शूट एपेक्स बनाने वाला, जो शूट बनाएगा। जैसे कि अगर मैं बहुत ही बेसिक एक सीड ले लूं, ये ले ली मैंने, और ऊपर का जो हिस्सा बनाने वाला है शूट, उसको तो मैं प्लूम्यूल बोलूंगा, और उसको कवर करने वाले स्ट्रक्चर का नाम है कोलियोप्टाइल। ऐसे ही जो रेडिकल है, यानी कि वो नीचे का हिस्सा रूट बनाएगा, वो क्या बनाएगा? रूट बनाएगा। ऑब्वियस सी बात है, रूट बनाएगा, और इसका भी एक प्रोटेक्टिव स्ट्रक्चर होगा, दैट इज कोलियोराइजा। ठीक है, अगर मैं यहां पे इसकी बात करूं तो कोलियोप्टाइल और कोलियोराइजा यहां पे नहीं पाए जाते हैं, डाइकॉट सीड के फीचर ये नहीं है। नेक्स्ट, रेडिकल जो है डिजनरेट हो जाता है कुछ टाइम के बाद, और adventitious roots are formed at its place. Radicle की जगह कौन ले लेती हैं? Adventitious roots. सवाल उठता है क्यों? जब आप मॉर्फोलॉजी पढ़ते हो, एक्चुअली में ये क्वेश्चन मॉर्फोलॉजी का है, जब आप मॉर्फोलॉजी पढ़ते हो वहां पढ़ते हो कि डाइकॉट में टैप रूट होती है, तो टैप रूट में यहाँ पे रेडिकल जो है responsible to form primary root. Obvious सी बात है, रेडिकल जो है अपना फंक्शन करेगा और प्राइमरी रूट बनाएगा, और जो रूट यहाँ पे बनती है वो टैप रूट बनती है, इस टाइप की रूट बनती है, है ना, और साइड साइड से रूट हेयर निकलते हैं। ये किसकी बात बोल रहा हूं मैं? डाइकॉट की बात बोल रहा हूं। इनकी अगर मैं बात करूं तो इनमें एक मोर एडवांस टाइप की रूट सिस्टम है, इस टाइप का बहुत छोटे छोटे फाइबर्स। आपने कभी घास उखाड़ी है? घास उखाड़ी होगी तो आपने देखा होगा कि ऊपर जो है वो लंबे लंबे घास इस तरह से खड़ी रहती है और नीचे बहुत सारी छोटी छोटी रूट्स रहती हैं। आप हमेशा ध्यान देना, ये जो रूट्स हैं ये ज्यादा बेटर हैं। वाई? सवाल उठता है क्यों? बात यह है कि फाइब्रस रूट ले लो चाहे एडवेंटिशियस रूट्स ले लो, ये बहुत ज्यादा वाइडली फैली हुई रहती हैं, फैली हुई रहती हैं, ऑब्वियस सी बात है स्ट्रेंथ ज्यादा प्रोवाइड करेंगी, प्लस सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वाटर और मिनरल एब्जॉर्प्शन में बहुत बेस्ट रहती हैं ये, ठीक है।
Last one, in some of the seeds seed coat and cotyledon fuse together, ठीक है ना, सीड कोट और कॉटिलेडन फ्यूज साथ में हो सकते हैं। एग्जाम्पल वीट है। Such type of seed are not found here, यानी कि डाइकॉट में कॉटिलेडन और सीड कोट कभी फ्यूज नहीं होता है। तो ये बेसिक डिफरेंस है between monocot seeds and dicot seeds. ये आपको नीट में कॉन्सेप्ट क्लियर करने का काम करेगा और बोर्ड्स में मार्क्स दिलवाने का काम करेगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between dicot and monocot embryos. सबसे पहली चीज, एम्ब्रियो क्या थे? एम्ब्रियो जो थे वो जाइगोट के बाद वाली स्टेज में आते हैं, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट के फ्यूज होने के बाद आते हैं। मैं पहले ही बता दूं, ये सारे के सारे जितने भी डिफरेंसेस मैं पढ़ा रहा हूं, इनका यूज क्या है, ये किस तरह से आपको यूज करने हैं। पहली चीज, आपको इनके सबके बेसिक्स बहुत अच्छे से समझ लेना है। सेकंड चीज, या तो डायरेक्ट आपका जो बोर्ड एग्जाम है उसमें ये पूछा जाएगा, या फिर पीएमटी या एम्स में किस तरीके से पूछा जाएगा। ये which of the following statement are correct, match the following, या फिर कितने स्टेटमेंट, जैसे कि वो चार पांच स्टेटमेंट लिख देते हैं और उसमें से पूछते हैं कि कितने two are correct, three are correct, तो वहां पे ये चीजें काम आएंगी। प्लस जब भी आप डिफरेंशिएशन पढ़ते हो ना, तो डिफरेंशिएशन पढ़ने के बाद आपको समझ आता है कि हाँ मेरे कॉन्सेप्ट्स एक्चुअल में क्लियर हो रहे हैं जैसे होने चाहिए थे। तो ये चीज समझ आई आपको। तो यहाँ पे डाइकॉट और मोनोकॉट एम्ब्रियो के बीच में हम डिफरेंस पढ़ते हैं। स्टार्ट करते हैं डाइकॉट एम्ब्रियो से। बेसल सेल फॉर्म सिक्स से टेन सेल्ड सस्पेंसर, ठीक है ना। जो बेसल सेल होता है, आपको याद होगा मैंने जैसे कि डायग्राम में बताया था, एक नीचे का सेल होता है सबसे लास्ट, और उसके बाद सस्पेंसर सेल्स बनते हैं इस टाइप से। और जो एम्ब्रियो रहता है ये उसको सपोर्ट करने का काम करते हैं, और आसान भाषा में बोलूं तो ये फूड तक भेजने का काम करते हैं। तो ये सस्पेंसर सेल छह से दस बनाता है। यहाँ पे मोनोकॉट एम्ब्रियो में जो बेसल सेल है produce a single celled suspensor, यहाँ पे सिंगल सेल सस्पेंसर प्रोड्यूस करता है। Next if we talk about dicot embryo, the terminal cell produce embryo except for the radicle. जो टर्मिनल सेल है, यानी कि ये वही बताने की कोशिश कर रहा है जो सेल का एक अरेंजमेंट रहता था ना, तो उसका जो टर्मिनल सेल है वो प्रोड्यूस करेगा एम्ब्रियो को except for the radicle. Radicle के अलावा जो, अब जैसे मैंने बताया था ना कि यहाँ पे अगर एम्ब्रियो है तो उसके नीचे का सेल ये है, तो ये जो है एम्ब्रियो प्रोड्यूस करेगा यहाँ पे। मोनोकॉट की अगर मैं बात करूं, it forms the whole of the embryo. ये मोनोकॉट जो एम्ब्रियो है ये पूरा एम्ब्रियो बनाने का काम करता है। इसकी अगर मैं बात करूं तो नॉट सो मच इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा ऐसा टफ चीज़ें नहीं है, बहुत ज़्यादा रटने वाली चीज़ें नहीं है। The first division of the terminal cell is generally longitudinal, ये इंपॉर्टेंट लाइन है। अभी तक अगर मैं आपको बताऊं तो ये उतना खास कोई डिफरेंस बिटवीन नहीं था, लेकिन इसमें ये लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होता है। सवाल उठता है क्यों, ये बेसिक क्वेश्चन है, असर्शन रीजन में यूज हो सकता है। फॉर एग्जाम्पल देखो ध्यान से, लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होने का कारण सबसे पहला ये है कि आप देखो कि आपका एम्ब्रियो सेक का डायग्राम कैसा था, ऐसा था ना। अब अगर इसमें जो यहाँ पे एक बेसल सेल हो गया, ठीक है ना, और उसके ऊपर ये एक सेल ले लिया मैंने और उसके ऊपर एम्ब्रियो बना दूंगा मैं। लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होगा ऐसा, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होने का कारण ये है ताकि वो लेंथ बढ़ाएगा और लेंथ बढ़ा के वो पहुंचेगा जो उसका मेन फूड है, जो स्टोर फूड है एंडोस्पर्म, उस तक पहुंचेगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल डिवीजन होना इसमें जरूरी होता है। प्लस एक और चीज, एक और चीज यहाँ पे समझाऊंगा, इसमें जो जनरली डिवीजन्स होते हैं वो सिर्फ लॉन्गिट्यूडनल नहीं होते हैं, दोनों तरह के होते हैं, क्योंकि हम डाइकॉट एम्ब्रियो की बात कर रहे हैं। तो देखो कुछ इस टाइप का इसके नीचे बेसल सेल होंगे। अब यहां पे जो डिवीजन हो रहे हैं वो इस टाइप के ये बोले गए हैं। एक्चुअली में जब ये इस टाइप का होगा तभी तो ये साइज बढ़ाएगा और तभी तो ये अपना पूरा जो एक ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर है, क्योंकि हम क्या बोलते हैं इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, ग्लोब्यूलर। तो अगर इसको ग्लोब्यूलर स्ट्रक्चर अटेन करना है तो उसके लिए इसको पहले तो लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल मतलब इस तरह से वास्ट होना है, फैलना है, ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा फूड को अटेन कर पाए। जबकि यहाँ पे बोलूँ तो मैं डिवीजन जनरली मोनोकॉट एम्ब्रियो में ट्रांसवर्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, it has two cotyledon, obvious सी बात है डाइकॉट है तो दो कॉटिलेडन होंगे। जब अगर मैं बताऊं तो वैसे तो ये लॉजिकल था, इसको तो हम हटा देते हैं, लॉन्गिट्यूडनल इसमें डिवीजन मैंने बताए, ऐसा आपका एम्ब्रियो रहेगा उसमें इस टाइप के लंबे लंबे डिवीजन होंगे ताकि ये एरिया ज़्यादा घेरे, इस वजह से। यहाँ पे दो कॉटिलेडन हैं। एक्चुअली में जब आप डायग्राम पढ़ते हो, डायग्राम जब आप देखोगे तो वहाँ पे आपको क्लियरली लिखा हुआ है, यहाँ पे एक कॉटिलेडन है, ये आपको सिंगल कॉटिलेडन स्कूटलम के नाम से। तो इसीलिए जब डायग्राम बेस्ड आप क्वेश्चन करोगे तो आपको ये सब चीज़ें ऑलरेडी आती होंगी, ठीक है ना। प्लस जो लेबलिंग है वो पूरी अच्छे से आनी चाहिए। आपका जो लेबलिंग है इस टाइप का डाइकॉट सीड है, उसके बाद दो इस टाइप के उसमें डाइकॉट निकले हुए हैं। यहाँ पे स्पेशल अलग से जगह नहीं है, वरना यहाँ पे मैं बना के दिखाता आपको। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, प्लूम्यूल जो है टर्मिनल है and lies in between the two elongated cotyledons. जो इलोंगेटेड कॉटिलेडन थे, जैसे कि अगर मैं बात करूं फॉर एग्जांपल ये मैं सीड ले रहा हूं और एक कॉटिलेडन मैंने ये निकाला, दूसरा कॉटिलेडन मैंने इस तरह से निकाल दिया, तो इनके बीच का जो एरिया है, for example if we talk about this area, इसको हमने प्लूम्यूल बोला था, है ना। तो वो कॉटिलेडन के बीच में ही तो लाई कर रहा है। प्लूम्यूल इज टर्मिनल, टर्मिनल है and lie in between the two elongated cotyledons. यहाँ की मैं बात करूं, plumule appear lateral due to excessive growth of the single cotyledon. Scutellum जो था, स्कूटलम याद है, तो स्कूटलम जो था उसने पूरा एरिया घेर लिया, उसकी वजह से जो प्लूम्यूल है वो हल्का सा अपने लोकेशन से शिफ्ट हो गया है। तो अगेन डायग्राम बेस्ड है, अगर आप डायग्राम अच्छे से फोकस करते हो, पूरा बना बना के प्रैक्टिस करते हो दो तीन बार, तो ये सारे डिफरेंशिएट बिटवीन आपको खुद ही याद हो जाएंगे। जहां डायग्राम बना रहे हो उसी लोकेशन पे साइड साइड एक दूसरे के डिफरेंस भी वहीं डायग्राम में लेबल करते हुए चलो। ये बेस्ट तरीका है पढ़ने का। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you.
Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे again a new difference, that is the difference between epicotyl and hypocotyl. देखो, दो बेसिक से शब्द हैं, जैसे कि कई बार क्या होता है, हम चीज़ों में उलझ जाते हैं या चीज़ें हमारे फोकस से हटती हैं, या कभी-कभी कुछ चीज़ें रहती हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मेरी उतना ज़्यादा बेटर एग्जांपल आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो उस वजह से आपको इनकॉन्फिडेंस या अंडर कॉन्फिडेंट आपको लगने लगेगा। लेकिन आपको क्या करना है, वर्ड्स का कभी भी मीनिंग नहीं छोड़ना है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ एपिकोटाइल, तो बेसिक वर्ड पे फोकस करो। एपी मतलब होता है, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं अर्थ सरफेस के बेसिस पे, ठीक है ना। तो एपी मतलब अर्थ सरफेस के ऊपर, एक चीज समझ आई, यानी कि जो कोटाइल है, कोटाइल मतलब कॉटिलेडन, कोटाइल वर्ड कहां से निकल के आया, कॉटिलेडन से। तो जो कॉटिलेडन है वो अर्थ सरफेस के ऊपर है, that is epicotyl, and if the cotyledon is still remained inside the earth surface या below the earth surface level, तो उसको हम हाइपो, हाइपो मतलब क्या होता है, नीचे, हाइपो शब्द का मतलब क्या होता है, नीचे, कम हो गया, तो इसको कॉटिलेडन, यानी कि जो अर्थ सरफेस है उसके नीचे रह गया कॉटिलेडन। कुल मिला के अगर मैं आपको बताऊं तो हर बार मैंने आपको वर्ड समझाने के ऊपर फोकस किया है, और अगर मैं इनके यूज़ की बात बताऊं तो यूज़ बहुत सिंपल है, आपका यूज़ पीएमटी में काम ज़रूर आएगा। एक्चुअली में आप ये मत भूलो कि अगर आप एक डिफरेंशिएट बिटवीन पढ़ रहे हो तो साथ में आप दो अलग-अलग टॉपिक कवर कर रहे हो जो थ्योरी में आपने स्टिल कवर किए थे, लेकिन फ़ायदा ये है यहाँ पे कवर करने का, अगर एमसीक्यू आया तो डायरेक्ट आप आंसर दोगे। तो फ़ायदा होता है डिफरेंशिएट बिटवीन पढ़ने का। कई बार हम थ्योरी में वो चीज़ें बेसिक समझ नहीं पाते हैं जो डिफरेंशिएट बिटवीन की वजह से हम सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपका सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, ठीक है। It is the part of embryonal axis in between plumule and cotyledonary node, ठीक है ना। एपिकोटाइल क्या बोला गया है यहाँ पे, एम्ब्रियोनल एक्सिस का वो पार्ट है जो प्लूम्यूल और कॉटिलेडनरी नोड के बीच में होता है। It is the part of the embryonal axis in between cotyledonary node and radicle. तो तीन चीजों का इंटरप्ले है, तीन चीजों का इंटरप्ले है। पहली चीज है यहाँ पे प्लूम्यूल। अब देखो बेसिक कॉन्सेप्ट आता, बहुत बेसिक। मैंने एपी शब्द का मतलब क्या बोला था, अर्थ सरफेस के ऊपर बोला ना, तो अर्थ सरफेस के ऊपर है प्लूम्यूल। आपको पता है क्या पोर्शन बनाता है, शूट। शूट मतलब क्या होता है, स्टेम हो गई, ब्रांचेस हो गई, लीव्स हो गई। ऑब्वियस सी बात है अर्थ सरफेस के ऊपर जा रहा है, तो आपको वहीं क्लिक हो जाना चाहिए कि जहां पे भी चीज अर्थ सरफेस के ऊपर जा रही है, एपिकोटाइल भी उसी से रिलेटेड रहेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने एमसीक्यू आपको दिया, मैंने एपिकोटाइल लिख दिया और मैंने पूछ लिया प्लूम्यूल और कॉटिलेडन के बीच में होता है या फिर रेडिकल और कॉटिलेडन। रेडिकल आपको पता है रूट बनाता है, R for radicle, R for root, तो ऑब्वियस सी बात है अर्थ सरफेस के नीचे रहेगा। लेकिन एपी शब्द तो मतलब अर्थ सरफेस के ऊपर होता है, तो वहीं आपको आंसर क्लिक कर जाएगा। तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट हैं जो आपको कभी रटने की जरूरत नहीं है। Next, in hypogeal germination epicotyl elongate so that cotyledon remain in the soil. अब जर्मिनेशन हाइपोजियल है, Now there are two words, one is hypo. Hypo again indicates कि ये जो जर्मिनेशन है ये अर्थ सरफेस के नीचे हो रही है, अर्थ सरफेस के नीचे हो रही। नाउ वाई अर्थ सरफेस, कुछ और क्यों नहीं? क्योंकि हाइपो, ये गोल हो गया, गोल नहीं इसको जीएल लिखना है। आप सर क्यों बोल रहे हैं कि अर्थ सरफेस यहाँ पे इंक्लूडेड है या अर्थ सरफेस के बारे में बात हो रही है? ये वर्ड जो आखिरी में लिखा है ना हाइपो के बाद, देखो जी ई ए एल, इस वर्ड की वजह से मैं बोल रहा हूं कि ये अर्थ सरफेस के नीचे हो रही, क्योंकि जीएल जो है वो शब्द जियो से निकल के आया है और जियो शब्द का मतलब होता है अंबानी नहीं, अर्थ। ये चीज समझ में आई ना? तो क्या होता है हाइपोजियल। तो अर्थ सरफेस के नीचे अगर डेवलपमेंट हुआ है तो उसको हम हाइपोजियल डेवलपमेंट बोलते हैं। ये चीज अच्छे से समझ में आई। और यहाँ पे हाइपोजियल जर्मिनेशन हो रहा है, यानी कि जो जर्मिनेशन है अर्थ सरफेस के नीचे हो रहा है, उसमें क्या होगा, एपिकोटाइल इलोंगेट होगा और बाहर निकाल लेगा अपने कॉटिलिडन को। ये चीज समझ में आई। यहां अगर मैं बात करूं इन एपिजियल जर्मिनेशन, हाइपोकोटाइल जो है वो एलोंगेट करेगा so that cotyledon come out of the soil. यहाँ पे एपिजियल जर्मिनेशन यानी कि सरफेस के ऊपर वाली जनरेशन में हाइपोकोटाइल इस बार एलोंगेट करेगा। ये चीजें आपको ज्यादा बेटर तब समझ में आएंगी जब आपको सीड का दोनों डायग्राम बहुत अच्छे से याद होगा, एपिजियल और हाइपोजियल दोनों। मैंने दोनों डायग्राम दिखाए आपको। The terminal end of epicotyl is plumule, ठीक है ना। एपिकोटाइल का जो आखिरी एंड है वो प्लीम्यूल है। प्लीम्यूल क्या बनाता है? Shoot apex. और टर्मिनल एंड हाइपोकोटाइल का ऑब्वियस सी बात है रेडिकल होने वाला है, क्योंकि हम डिफरेंस पढ़ रहे हैं तो ये बेसिक कॉन्सेप्ट। अब दो तरह के बच्चे होंगे, एक इस तरह के कि सर कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, क्या एपिकोटाइल, क्या हाइपोजियल, क्या चल रहा है ये सब, वो इसलिए नहीं क्योंकि आपको डायग्राम याद नहीं है। अगर आप दोनों के डायग्राम याद करोगे, देखोगे, तो आपको एक बार में चीजें समझ आ जाएंगी। डायग्राम एक तरफ रखना और इन डिफरेंसेस को एक तरफ रखना, एक बार में सब कुछ समझ आएगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए इसको जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between coleoptile and coleorhiza. Coleoptile is a structure that prevent और कवर्स प्लूम्यूल। प्लूम्यूल मतलब जो शूट अपेक्स बना रहा है, and coleorhiza is the structure जो एक कवरिंग प्रोवाइड करता है आपके रेडिकल पोर्शन को, रेडिकल पोर्शन जो कि रूट अपेक्स, रूट अपेक्स बनाता है, ठीक है। तो ये बेसिक चीजें हैं। अब जब आप ये बेसिक डायग्राम याद नहीं करोगे, हर बार ये चीज पॉसिबल नहीं होती कि आप डायग्राम यहाँ पहले याद रखो, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है ये चीजें हैं जो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। फॉर एग्जांपल मॉर्फोलॉजी की मैं बात करूं, इससे पहले की जो क्लासेस हैं उनकी बात करूं, तो वहां पे हम जो बेसिक सीड का स्ट्रक्चर है डाइकॉट का वो हम पढ़ के आते हैं। और वहां आपने देखा होगा अगर ये सीड है तो ये कोलियोराइजा है, उसके अंदर रेडिकल है, या कोलियोप्टाइल है उसके अंदर प्लूम्यूल है, इस टाइप का।
तो ये सब चीजें एटलीस्ट आपको खुद से यहाँ पे करनी होंगी। बाय चांस आपको नहीं आती हैं तो उसका सॉल्यूशन ये है कि डायग्राम आप साथ में रखो और ये डिफरेंस पढ़ो। जैसे कि एपिकोटाइल, हाइपोकोटाइल, जैसे कि एम्ब्रियो का मोनोकॉट, डाइकॉट एम्ब्रियो, तो डायग्राम आप साथ रखो, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे आपको पहले डायग्राम याद करवाऊं उसके बाद यहाँ पे डिफरेंसेस पढ़वाऊं तो बहुत लेंदी प्रोसेस हो जाएगी, ठीक है ना। तो इसी वजह से मैं आपको डिफरेंसेस पढ़ा रहा हूँ, बहुत अच्छे से समझा रहा हूँ। अगर समझ नहीं आ रहे हैं मतलब डायग्राम सामने रखो दोनों चीजों का, और फिर उसके बाद आप पढ़ो, आपको एक बार में चीजें समझ आएंगी। अगर स्टिल नहीं आ रहा है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, मैं उस टॉपिक को आपके लिए दोबारा कवर कर दूंगा। स्टार्ट करते हैं। Coleoptile, coleorhiza. The epicotyl bearing shoot apex and leaf primordium. जो एपिकोटाइल है, नाम पहले ही पता चल गया हमें, एपी मतलब अर्थ सरफेस के ऊपर। किसकी बात हो रही है? कॉटिलेडन की, जिसमें शूट अपेक्स बनाने की पावर है, जो शूट अपेक्स बनाने वाला है। शूट अपेक्स में क्या होती है? लीफ होती है, देखो ये लिखा, ब्रांचेस, ये सारी चीजें होती हैं। Now why there is written the word leaf primordia? Leaf primordia मतलब होता है कि ये वो बड है जो आगे चल के लीफ बनाने वाला है, ठीक। Is enclosed in a foliar structure called coleoptile. अब जैसे कि मैंने बताया था ना, एकदम आसान सी भाषा कि शूट अपेक्स को एक कवरिंग प्रोवाइड कर रहा है, उस स्ट्रक्चर का नाम कोलियोप्टाइल है। इन्हें सेम चीज डेफिनेशन फॉर्मेट में लिख दी है। Next, the radicle and root cap are enclosed in a sheath like structure that is called coleorhiza. R for root, R for radicle और R for coleorhiza, ठीक। Coleoptile has a terminal pore for the emergence of the first leaf. Obvious सी बात है, there should be a terminal pore, pore otherwise leaf उसमें से निकलेगी कैसे? आप जो कवरिंग की बात करते हो, हमेशा अगर चीज कवर रहेगी तो उसमें, अब एक बहुत बेसिक सा एग्जांपल बताता हूँ। चाय पत्ती ली आपने, चाय बनाई, और जब चाय बनाने के बाद छानते हो, जो छन्नी में जो लेते हो उसमें कुछ तो छेद होना चाहिए, कुछ तो पोर होना चाहिए। अगर उसमें पोर ही नहीं होगा तो चाय छनेगी कैसे? ये भी कुछ इसी टाइप का है। कवरिंग तो है, मैं मना नहीं कर रहा हूं, कवरिंग तो है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, लेकिन एक वक्त आता है जब लीफ को बाहर निकलना पड़ेगा, जर्मिनेशन होगा, उसके बाद लीफ बाहर निकलेगी, तो उसके लिए स्पेस देता है। कोलियोप्टाइल एक टर्मिनल पोर होता है उसमें, जहां से लीफ बाहर निकलेगी। Coleorhiza is a solid structure. Coleorhiza solid structure, क्योंकि देखो रूट कैप और रूट अलग चीज है, लीफ आपकी हवा में निकल रही है तो उसको जितनी प्रोटेक्शन चाहिए थी मिल चुकी, रूट जो है मिट्टी में जा रही है, तो कोलियोराइजा एक प्रोटेक्टिव कवरिंग वहां होनी जरूरी है, ठीक। Next, it protect the plumule during emergence from the soil. अब देखो ये चीज मैंने समझाई ना, अगर सॉइल है तो डैमेज हो सकता है, उस टाइम पे प्रोटेक्शन की जरूरत है। इसमें सॉइल सिर्फ एक पार्ट टाइम है, जैसे कि फॉर एग्जांपल शुरुआती दिनों में सॉइल को पार करके, जैसे कि आप इस चीज को समझो, अब ये वही बात है, डायग्राम को इमेजिन करना पड़ेगा। अगर ये सीड है, और मैं प्लूम्यूल और रेडिकल की बात कर रहा हूं, तो प्लूम्यूल जो है आपका ऊपर की तरफ जाएगा, तो शुरुआती दिनों में उसे सॉइल से यहाँ पे लड़ना पड़ रहा है, सॉइल को हटाना पड़ रहा है। लेकिन रेडिकल को तो जीवन भर सॉइल में रहना है, तो उसके लिए प्रोटेक्टिव कवरिंग चाहिए। प्लूम्यूल के लिए सिर्फ एक टाइम बीइंग के लिए चाहिए, फिर जब हवा में आ जाएगा फिर उसे कोई प्रोटेक्टिव कवरिंग नहीं चाहिए, और इसीलिए इसमें टर्मिनल पोर होता है। If we talk about Coleorhiza, it does not protect the radicle during the passage into the soil. जैसे कि जो रेडिकल है उसको फिर एक टाइम के बाद एक प्रोटेक्टिव कवरिंग ये प्रेजेंट है, इसमें कोई भी पोर नहीं है, लेकिन ये हमेशा जैसे रूट कैप के फॉर्मेट में किसी फॉर्मेट में उसको एक प्रोटेक्शन हमेशा देता ही रहेगा। Next, it rose much beyond the grain, ठीक है ना, ये ग्रेन बहुत ज्यादा आगे चला जाता है। Next, after emergence from the grain it stop growing. एक एक पॉइंट आता है जहां पे ग्रेन बाहर आ जाए, उसके बाद ये कोलियोराइजा ग्रो करना बंद कर देता है, लेकिन ये लगातार ग्रो करता रहता है। नेक्स्ट, कोलियोप्टाइल जो है after emergence from the soil, जैसे कि मैंने ये बताया ना, emergence from the soil, soil के बाहर निकला कोलियोप्टाइल, उसके बाद during germination become green and does photosynthesis. Green हो जाएगा और उसके बाद फोटोसिंथेसिस करने लगेगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी सन है, सन उसको यहाँ पे अल्ट्रावायलेट रेज प्रोवाइड करेगा और सन अल्ट्रावायलेट रेज प्रोवाइड करेगा, तो ये फोटोसिंथेसिस करने के लायक है। Coleorhiza does not come out of the soil and it remain non green. क्योंकि ये सॉइल के बाहर नहीं आता है इसलिए इसको कोई भी पिगमेंट की जरूरत नहीं है, और पिगमेंट ही वो चीज़ है जो किसी भी स्ट्रक्चर को कलर प्रोवाइड करती है। इसमें वो पिगमेंट होते हैं, इसमें वो पिगमेंट नहीं होते हैं, इसीलिए ये पिगमेंट होने की वजह से ग्रीन कलर का दिखता है और ग्रीन चीज़ें प्लांट की फोटोसिंथेसिस करती हैं, जबकि ये फोटोसिंथेसिस में एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं लेता है। ऑब्वियस सी बात है, सॉइल के अंदर सनलाइट नहीं आने वाली। तो I hope आपको ये बेसिक बातें समझ आई होंगी। अगर समझ आई हैं तो वीडियो को जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar. Welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between integuments and testa. Now integument और टेस्टा सबसे पहले आपको इमेजिन हो जाना चाहिए हम किस चीज की बात कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, इंटीग्यूमेंट वो स्ट्रक्चर है जो ओव्यूल को प्रोटेक्ट करता है या फिर एम्ब्रियो सैक को प्रोटेक्ट करता है, ओव्यूल के अंदर प्रेजेंट होता है। For example, if you talk about the anatropous ovule, तो आपने कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर देखा था और यहाँ पे आपके इस टाइप से आउटर इंटीग्यूमेंट थे, एक इनर इंटीग्यूमेंट था और सबसे एंड में न्यूसेलस था और न्यूसेलस के अंदर एक एम्ब्रियो सैक था। तो कुछ बेसिक टाइप का ये स्ट्रक्चर था। ये दोनों जो स्ट्रक्चर थे इसको हमने इंटीग्यूमेंट का नाम दिया था। इंटीग्यूमेंट मतलब प्रोटेक्ट करने वाले एम्ब्रियो सैक को। Now if we talk about testa, what does testa stands for?
आफ्टर पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स जो आउटर इंटीग्यूमेंट है, यानी कि ये वाला जो स्ट्रक्चर है, अब ऑब्वियस सी बात है जो एम्ब्रियो सेक है वो धीरे धीरे कन्वर्ट हो रहा है फर्टिलाइजेशन के बाद, तो उसको एक प्रोटेक्शन चाहिए। तो प्रोटेक्शन जो बनाने का काम करता है सीड की, वो आपका आउटर इंटीग्यूमेंट का सिस्टम करता है, और आउटर इंटीग्यूमेंट आगे चल के ही टेस्टा बना लेता है। तो इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है ये हमको समझना है, क्योंकि बहुत ही सिंपल सी बात है, बेसिक चीज़ें हैं। लोग ये मान लेते हैं कि outer integument and testa both are similar, बस फर्क क्या है, फर्टिलाइजेशन का ही तो फर्क है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसीलिए ये पांच छह डिफरेंस हम पढ़ेंगे, जहां पे हम देखेंगे कि आउटर इंटीग्यूमेंट जो टेस्टा में कन्वर्ट हुआ है, तो एक टेस्टा और इंटीग्यूमेंट में फर्क क्या होता है। Start with integument, it is the covering of the ovule. Obvious सी बात है, हमने ओव्यूल का डायग्राम भी बना के देखा। अब मैं आपको बार बार यही चीज समझा रहा हूं, डायग्राम साथ में रखो तब ये डिफरेंस पढ़ो, ठीक है, चीजें इमेजिन करने में आसानी होगी। Again it is the outer covering of the seed. Obvious सी बात है, जो आउटर इंटीग्यूमेंट है वो ही आपका टेस्टा बना रहा है। ऑब्वियस सी बात है, this is the outer most covering, आखिरी कवरिंग है ये, ठीक है। Next, integument, it is thin, one और टू लेयर्ड। ये थिन होगा और एक से दो लेयर थिक होगा। लेकिन सीड की अगर हम बात करें तो सीड कोट, आप खुद कॉमन सेंस लगाओ, सीड कोट सॉफ्ट होना चाहिए या थिक होना चाहिए? ऑब्वियस सी बात है थिक। तो ये सीड कोट क्या होगा, क्वाइट थिक और सिंगल लेयर्ड होगा। वाई थिक? जो सीड के अंदर के स्ट्रक्चर है उनको हमको प्रिवेंट करना है, उनको जो बाहर की जो भी एक्स वाई जेड स्ट्रक्चर है, जो भी बाहर का एनवायरमेंटल चेंजेस है, हमें अंदर के स्ट्रक्चर को उन एनवायरमेंटल चेंजेस से प्रिवेंट करना है। तो उसके लिए यहाँ पे टेस्टा का थिक होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, अब देखो, these cell are living और sclereids are absent, both are connected point. ये सेक्रेट पॉइंट नहीं है, ये दोनों के दोनों पॉइंट कनेक्टेड हैं। Recall your information from the chapter plant tissue. Plant tissue में जब आप पढ़ते हो कि तीन टाइप के टिश्यू होते हैं, parenchyma, collenchyma and sclerenchyma. Sclerenchyma में आपने पढ़ा था there is a structure called sclereids, और ये वही स्क्लेरीड हैं। जहां पे भी स्क्लेरीड होता है वो नॉन लिविंग स्ट्रक्चर होता है। वो नियम याद करो, वो रूल याद करो। हमने एक रूल बनाया था, जनरली जो मैं बच्चों को पढ़ाता हूँ, मैं बेसिक रूल्स पे पढ़ाता हूँ, बेसिक कॉन्सेप्ट पे पढ़ाता हूँ। स्क्लेरीड्स जहाँ भी होगा वो डेड स्ट्रक्चर होगा, जैसे कि मूंगफली के दाने के ऊपर का छिलका स्क्लेरीड्स है, डेड स्ट्रक्चर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो सेल्स हैं ये सेल डेड होते हैं, और डेड होने का कारण ये है कि उनमें स्क्लेरीड्स होता है। मैंने अभी एग्जाम्पल दिया, आप कैसे याद रखोगे? अगर किसी स्ट्रक्चर में स्क्लेरीड है मतलब वो डेड है। टेस्टा में खूब सारा स्क्लेरीड होता है, इसीलिए वो एक डेड स्ट्रक्चर है।
समझ आया? Next, it arise from the chalazal end of the ovule. Integument कहां से अराइज होते हैं? From the chalazal end of the ovule. This end is called the chalazal end, और यहीं से इंटीग्यूमेंट अराइज होते हैं। यही चीज तो मैं आपको समझा रहा था। Now if we talk about testa, it derived from the outer integument after fertilization. जो फर्टिलाइजेशन है उस इवेंट के बाद जो आउटर इंटीग्यूमेंट है वही टेस्टा में बदल जाता है। तो कुल मिला के यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर नहीं आया, कोई बाहर का स्ट्रक्चर अंदर नहीं आया, सिर्फ एक ही स्ट्रक्चर है जो बाद में बदल गया है। फॉर एग्जाम्पल, जो हमारे यहाँ का एक्स वाई जेड कुछ भी हो, अब समीर बाहर जाके सैम हो जाता है, ये वही वाली चीज़ है, बंदा वही है, कुछ भी चेंज नहीं हुआ है, ठीक है, ये सिंपल सी चीज़ है। Now next, it is a pre fertilized structure. Obvious सी बात है, मैंने स्टार्टिंग में ही बताया था फर्टिलाइजेशन के पहले का स्ट्रक्चर है, और ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद का स्ट्रक्चर है। ये बहुत बेसिक डिफरेंस है। तो आई होप आपको ये डिफरेंस पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए और समझ में आए, इनको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the differentiation between perisperm and pericarp. Now one of the most important differentiations जो अब और इसके बाद वाले लेक्चर में आएंगे। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अभी तक एक भी डिफरेंशिएशन में ये नहीं बोला था कि उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। अभी तक जितने भी हमने डिफरेंस बिटवीन पढ़े वो हिडन फॉर्म में हमारी हेल्प करते हैं, जहां हमको पता भी नहीं चलता और उनका यूज करके हम एमसीक्यू सही कर देते हैं। लेकिन ये वो डिफरेंस हैं जिनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। आई रिपीट, ये अगर पर्टिकुलर इसकी मैं बात करूं तो इसको मैं थ्री स्टार इंपॉर्टेंस दूंगा, क्योंकि ये डिफरेंशिएशन बिटवीन के ऊपर एम्स में डायरेक्ट क्वेश्चन आया है, नीट में डायरेक्ट क्वेश्चन आया है मोर देन वंस। तो अगर डायरेक्ट क्वेश्चन आया है मतलब ये डिफरेंशिएशन बिटवीन जितने भी मैं डिफरेंस पढ़ा रहा हूं उनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। खासकर perisperm is the structure asked continuously in the exam, बार बार पूछा जा रहा है इसके बारे में और आपको पूरी चीज़ें पता होनी चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो मैं पढ़ाऊंगा पार्थेनोकार्पी और पार्थेनोजेनेसिस, तो वहां पे भी क्वेश्चंस आते हैं, चाहे तो इंडिविजुअली पार्थेनोकार्पी के ऊपर या इंडिविजुअली पार्थेनोजेनेसिस के ऊपर। Now start with perisperm and pericarp differentiation. Perisperm से स्टार्ट करते हैं। मैं बहुत ही बेसिक से स्ट्रक्चर आपसे डिस्कस करना चाहता हूं। For example, what is perisperm? Perisperm एक रेमिनेंट स्ट्रक्चर होता है, एक बचा हुआ स्ट्रक्चर होता है। ओव्यूल में जो न्यूसेलस है, again if we talk about this anatropous ovule, तो ये आउटर इंटीग्यूमेंट और यहां से आपका ये दूसरा आउटर इंटीग्यूमेंट और इसके अंदर ये इनर इंटीग्यूमेंट, ये थोड़ा ज्यादा थिकनेस वाला बन गया।
तो if we talk about anatropous ovule, तो ये आउटर इंटीग्यूमेंट्स होते हैं और इसके नीचे इनर इंटीग्यूमेंट्स होता है। Similar if we talk about this structure, तो यहाँ पे भी एक आउटर इंटीग्यूमेंट होगा और इसके नीचे एक इनर इंटीग्यूमेंट होगा। Now there is a structure called nucellus. यहाँ पे एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम न्यूसेलस का नाम देते हैं। तो जो न्यूसेलस, तो जो न्यूसेलस है वो एक्चुअली में एक स्ट्रक्चर है जो एम्ब्रियो सैक को फूड प्रोवाइड कर रहा है। जो आपका एम्ब्रियो सैक होता है उसको फूड प्रोवाइड, एम्ब्रियो सैक कहाँ होता है? यहाँ, दिस इज एम्ब्रियो सैक। और इसके अलावा जितना भी ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है, इसके अलावा जितना भी ये जो स्ट्रक्चर बना हुआ है, जैसा कि हमने डायग्राम में देखा था, इस पूरे स्ट्रक्चर को हम न्यूसेलस बोलते हैं। और ये जो न्यूसेलस स्ट्रक्चर है ये नरिशमेंट प्रोवाइड करता है to embryo sac. Now sometimes जैसे कि कुछ आपकी जिंगाबरेसी फैमिली हो गई, ब्लैक पेपर हो गया, बीट हो गया, ncert की लाइनें हैं, ये फैमिलीज में क्या होता है, ये जो न्यूसेलस है कायदे से इसको डिजनरेट हो जाना चाहिए था, लेकिन ये सिलेक्टेड फैमिलीज में परसिस्ट करता है और as a covering of seed ये वर्क करता है। तो सीड के ऊपर की कवरिंग इज पेरिस्पर्म, जो कुछ ही फैमिली में पाई जाती है, और मोस्टली पेरिकार्प जो एक स्ट्रक्चर है, जो एक बहुत ही सिंपल फॉर्मेट में मैं बोलूँ, एक फ्रूट की कवरिंग है। फ्रूट समझते हो ना, फ्रूट की बाहर की कवरिंग है, तो वो सब में ही प्रेजेंट होती है। Now start with perisperm, it is unused nucellus in the seed. ये एक ऐसा न्यूसेलस है जिसका यूज नहीं किया गया है, यानी कि कायदे से इसको डिजेनरेट हो जाना चाहिए था, लेकिन गलती से ये बच गया। तो ये वो स्ट्रक्चर है जो सीड में या फ्रूट में नहीं होना चाहिए था, लेकिन पाया जाता है। एग्जाम्पल आपको याद है। पेरिकार्प की अगर मैं बात करूं तो ये फ्रूट की कवरिंग है। कोई भी एक्स वाई जेड आप फ्रूट लेते हो और फ्रूट के बाहर जो कवरिंग होती है, जो कलर देती है, जैसे एप्पल की मैं बात करूं तो लाल कलर का उसका छिलका होता है, दैट इज पेरिकार्प। ऐसी कोई भी फ्रूट आप ले लो, उसका मैंगो है, मैंगो का येलो कलर का छिलका होता है, that is pericarp. Pericarp उसको हम बोलते हैं। तो आप यहाँ पे कोई भी फ्रूट की कवरिंग ले लो, that develops from the ovary wall, ठीक है ना, ओवरी की वॉल से बनता है। Perisperm is a part of seed, seed का एक हिस्सा है, सीड की एक कवरिंग है। जबकि मैं ये बोलूं तो ये फ्रूट की कवरिंग है। अगर मैं पेरिकार्प की बात करूं, पेरिकार्प, पेरी मतलब पहले और कार्प, कार्प शब्द मतलब यहां पे मैं फ्रूट रिलेटेड चीजें बोल रहा हूं। Next, it is usually dry, ठीक है, लेकिन जो फ्रूट की कवरिंग हो सकती वो ड्राई भी होती है और फ्लैशी भी हो सकती है। नाउ ये या तो ड्राई होगी या तो आपकी फ्लैशी होगी, डिपेंड करता है।
It is utter non functional for seed. ये सिंपल बेसिक कवरिंग है, आप पेरिकार्प, पेरिस्पर्म का सॉरी कोई भी यूज आप नहीं देखोगे अलग से, लेकिन पेरिकार्प का यूज है, it is a protective covering and also help in dispersal and nutrition. Now ये तीनों काम कैसे कर रहा है? पेरिकार्प की अगर मैं बात करूं, ये प्रोटेक्टिव कवरिंग है, ये तो हमें समझ में आता है क्योंकि फ्रूट के बाहर की वॉल है। नेक्स्ट चीज इसमें लिखी है हेल्प इन डिस्पर्सल। डिस्पर्सल में इसीलिए क्योंकि इसको जब हम पेरिकार्प जो है प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है, प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहा है तो डिस्पर्सल यानी कि दूर दूर तक फैलने में भी ये आसानी प्रोवाइड करता है। नेक्स्ट अगर हम बात करें न्यूट्रिशन, तो आपने देखा होगा, आपने सुना भी होगा, कई सारे फ्रूट्स हैं, उनका ऊपर का जो छिलका है उसमें बहुत सारे न्यूट्रिशन होते हैं जो हमें मिल सकते हैं जब हम उन छिलकों को खाएं। तो यही चीज़ है, इसीलिए न्यूट्रिशन वाला वर्ड इंक्लूड हुआ है। Perisperm is present in only few seeds, सिर्फ कुछ ही सीड्स में ये प्रेजेंट होता है। कुछ बेसिक ऐसे कुछ पर्टिकुलर स्ट्रक्चर हैं जिनमें प्रेजेंट होता है, पर्टिकुलर फैमिलीज हैं जिनमें प्रेजेंट होता है। लेकिन पेरिकार्प एक यूनिवर्सल चीज़ है, हर फ्रूट में पाया जाता है। तो ये बेसिक डिफरेंस थे, इंपॉर्टेंट है ये डिफरेंस, आपको ज़रूर याद होना चाहिए, खासकर पेरिस्पर्म में आपको सब कुछ याद होना चाहिए। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the difference between parthenocarpy and parthenogenesis. मैं आपको एक चीज़ बताई थी कि जितने भी डिफरेंशिएट बिटवीन हम पढ़ रहे हैं सब में से बेसिक क्वेश्चंस आते हैं और शायद आए शायद ना आए, क्योंकि उनका जो यूज़ होता है ना मेनली हिडन होता है, जितने भी हमने डिफरेंस पढ़े। लेकिन दो डिफरेंशिएट बिटवीन, एक पेरिस्पर्म और एक pericarp, and another one is parthenocarpy and parthenogenesis. क्योंकि ये वो चीज़ें हैं, ये वो टॉपिक हैं जो बहुत बार क्वेश्चन आ चुका है, इनके ऊपर बहुत बार पूछे जा चुके हैं, इसीलिए ये पोर्शन भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। I hope आप इस पोर्शन को बहुत सीरियसली लेंगे और इस पर पूरा फोकस करेंगे। स्टार्ट करते हैं विद पार्थेनोकार्पी एंड पार्थेनोजेनेसिस। सबसे पहली बेसिक बात, शब्द पे ध्यान दो, the word is partheno, the word is partheno. जब आप पार्थिनो वर्ड कहीं पे भी पढ़ोगे, एक रूल बनाओ, पार्थिनो वर्ड का मतलब ही है that it is indicating towards asexual mode of reproduction. क्या मैंने बोला? मैंने ये चीज बोली कि जब भी आप पार्थिनो शब्द को पढ़ो, आप ये मानो कि वो आपका फोकस, आपका ध्यान इस तरफ खींचना चाहता है कि ये प्रोसेस एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वाली है, इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन हुआ है। तो अब यहां पे भी पार्थिनो शब्द आया और यहां पे भी पार्थिनो शब्द आया, दोनों की दोनों प्रोसेस में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है। Now there is a difference, a single word carpy is used in this carpy Carpi is used in this, और यहां पे शब्द यूज किया that is genesis. Both are different. Genesis और कार्पी दोनों शब्द में बहुत बड़ा गैप है। कार्पी शब्द की अगर मैं बात करूं, कार्पी शब्द का मतलब होता है रिलेटेड टू द कार्पल, जैसे कि pericarp, related to the carpel. Carpel is the female structure. आप इस चीज से दिमाग लगा सकते हो कि ये वो प्रोसेस है जो एक्सक्लूसिवली प्लांट्स में होती है। कार्पी अगर कहीं पे आ गया, बेसिक रूल पे चलो ना, बेसिक नॉलेज पे चलो, बेस बनाओ, कॉन्सेप्ट बनाओ। तो अगर कहीं पे कार्पल शब्द आ गया, मतलब वो आपका ध्यान किस तरफ खींचना चाहता है, मतलब वो आपका ध्यान इस तरफ खींचना चाहता है कि ये प्लांट से रिलेटेड स्ट्रक्चर है। Now if we talk about genesis, genesis means to generate, to form और टू इवॉल्व। यहां पे जो मतलब है वो हमें बताने की कोशिश कर रहा है कि टू जनरेट, बनाने की कोशिश। अब यहां पे एनिमल फॉर्मेट के लिए इस वर्ड को यूज किया गया है। Now start with the difference. It is the production of parthenocarpy, it is the production and development of seedless fruit. मैंने बताया था ना एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, तो अगर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात हो रही है, यानी कि ऑब्वियस सी बात है कि कोई ऐसा मेथड होगा जहां फर्टिलाइजेशन की जरूरत ना पड़े, और सीडलेस फ्रूट जो है उसी का एक एग्जाम्पल है। अगेन ये production and development of seedless fruit without pollination, without fertilization. आपको ये चीज पता है कि फर्टिलाइजेशन की कोई जरूरत नहीं होती एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में, तो दोनों ही मेथड एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के हैं, दोनों में ही फर्टिलाइजेशन नहीं होगा। Again if we talk about parthenogenesis, it, it is the development of unfertilized. Again दोनों में आपने ध्यान दिया, यहाँ पे भी फर्टिलाइजेशन नहीं करवा रहे हैं और यहाँ पे भी फर्टिलाइजेशन नहीं करवा रहे। फर्क ये है कि ये प्योर और प्योर प्लांट के बारे में है, ये मिक्स है, ठीक है। Uh, it, it is the development of unfertilized egg into a complete individual without fertilization. Next, parthenocarpic fruits are normal fruits. एकदम नॉर्मल फ्रूट्स होते हैं। आपने केला खाया होगा, आपने कभी बीज वाला केला नहीं खाया होगा, आप हमेशा नॉर्मल केला खाते हो, एकदम normal. For example if we talk about संतरा, ऑरेंज, तो ऑरेंज जो सीड वाला होता है वो भी सेम ही टेस्ट देगा, सेम न्यूट्रिएंट होंगे, और जो एकदम सीडलेस ऑरेंज होगा वो भी सेम ही उसके कैरेक्टरिस्टिक होंगे। If you talk about parthenogenesis, young ones produced by parthenogenesis are generally weak. They are generally weak and less immune than their parents. Next, पार्थेनोकार्पी, जैसा कि मैंने बोला था, कार्पल शब्द आ जाए 100% रिलेशन टू प्लांट, लेकिन ये जो प्रोसेस है ये प्लांट में भी होती है, एनिमल में भी होती है। ncert में फर्स्ट चैप्टर में डिस्क्राइब्ड है, इंक्लूडिंग एग्जाम्पल्स। आपको डेफिनेशन सब याद होना चाहिए। डेफिनेशन एग्जाम्पल अगर आप याद करते हो तो मेरे ख्याल से इनफ है। Next if we talk about example, banana, pineapple, guava, grapes, apple, tomato, papaya etcetera. अगर हम यहां बात करें पार्थेनोजेनेसिस की, example plant such as Solanum nigrum, Nicotiana, Datum, Oenothera. और एनिमल्स की अगर हम बात करें तो ड्रोन हो गया, लेसर्टा, उसके बाद टाइफेला एंड ब्राह्मणा। ठीक है, ये कई सारे एग्जाम्पल है, लेकिन आपको सारे एग्जाम्पल्स याद रखने की जरूरत नहीं है, कोई याद नहीं रखता है। बेसिक डेफिनेशन और ncert के example. I again insist you, NCERT का टॉपिक है तो आपको एग्जाम्पल भी सिर्फ और सिर्फ ncert के ही याद होना चाहिए, जहां पे रोटिफर, हनी बी ये सब दिया हुआ है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो उसको जरूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे the process of asexual reproduction. Asexual reproduction यहाँ पे आपको एपोमिक्सिस के नाम से दी हुई है, तो basically we talk about apomixis process. ठीक है, now the word apomixis is self explanatory. जब आप बात करते हो एपो और मिक्सिस, एपो जो शब्द है वो अलग है और मिक्सेस जो है अलग है। फॉर एग्जाम्पल मिक्सेस जो है ऑब्वियस सी बात है, इंडिकेट कर रहा है कि वो निकल के आया है मिक्सिंग से। मिक्सिंग मतलब होता है कंबाइन होना दो अलग-अलग चीजों का, और एपो मतलब यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है विदआउट। तो यहाँ पे विदाउट मिक्सिंग अगर कोई चीज बन रही है तो उसको हम एपोमिक्सिस बोलते हैं। Now asexual reproduction is also known as apomixis. Okay, example की मैं बात करूं, कुछ species of Asteraceae and grasses are involved. This example is important क्योंकि ये ncert का एग्जाम्पल है, इसलिए इस एग्जाम्पल की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। ये एग्जाम्पल दो बार नीट में आ चुका है। Next, if we talk about the meaning of the word, apo is without and mixes is mixing. Apomixis suggested by the Professor Winkler. जो शब्द है एपोमिक्सिस वो किसने दिया था? प्रोफेसर विंकलर ने। नॉट सो इंपॉर्टेंट, नहीं पूछा जाता है नाम, तो कोई जरूरत नहीं है याद करने की। The apomixis is characterized by quick multiplication. Now there is a feature, a common feature of all asexually reproducing structures. जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं, जितने भी प्लांट्स, सब एक्स वाई जेड ऑर्गेनिज्म आप कोई भी लेके चलो, क्विक मल्टीप्लिकेशन उन सबका एक कॉमन फीचर होता है।
And reproduction is generally similar plant from the single parent. अब मैंने जैसे कि बताया था, आसान भाषा में मैं बोलूं इसको तो वेरिएशन यहाँ पे 0% है। ये सिर्फ और सिर्फ अपने मम्मी पापा की फोटोकॉपी हैं, ये सिर्फ और सिर्फ अपने मम्मी पापा की फोटोकॉपी हैं, इसमें किसी भी तरह का कोई वेरिएशन नहीं होगा और क्विक मल्टीप्लिकेशन, बहुत जल्दी मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे। Now this line diagram is very important, very very important. ये बेसिक्स क्लियर कर देगा। For example, apomixis is divided into two parts, one is recurrent, बार बार होने वाला, another one is non recurrent, बहुत रेयर होने वाला। रिकरेंट की अगर मैं बात करूं तो एगैमोस्पर्मी और vegetative propagation. Now vegetative propagation is a topic which we have already covered. Vegetative propagation important है और मैंने आपको पूरा पढ़ा चुका है। जबकि अगर मैं बात करूं non recurrent, parthenogenesis and apogamy, both are important words. ये लाइन डायग्राम एटलीस्ट आपको आना चाहिए। Now what is agamospermy? Embryo is formed without fertilization. जो एम्ब्रियो है, एम्ब्रियो क्या है? एक नए प्लांट को जन्म देने वाला। और ह्यूमंस में एम्ब्रियो कौन होता है? एक नए इंडिविजुअल को जन्म देने वाला। तो एम्ब्रियो एक्चुअली में वो स्ट्रक्चर है जो एक नई जनरेशन को लाता है। यहाँ पे एम्ब्रियो बिना फर्टिलाइजेशन, यानी कि बिना मेल और फीमेल गैमीट के फ्यूज हुए, बिना फर्टिलाइजेशन के आ रहा है। नेक्स्ट, मियोटिक डिवीजन भी नहीं हो रहा है। Now why there is no meiotic division is a thing that you should understand कि मियोटिक डिवीजन यहाँ पे क्यों नहीं हो रहा है। आपने देखा था जब गैमीट बनते हैं तभी मियोटिक डिवीजन होता है। तो गैमीट यहाँ पे कोई रिक्वायरमेंट ही नहीं है। क्यों नहीं है रिक्वायरमेंट? क्योंकि फर्टिलाइजेशन नहीं है। तो स्टेप बाय स्टेप चलो, यहाँ पे फर्टिलाइजेशन की कोई जरूरत नहीं है, ये एसेक्सुअल मेथड है और फर्टिलाइजेशन की जरूरत नहीं है तो गैमीट बना के भी क्या करोगे, और गैमीट बनते तभी मियोसिस होता है। तो यहाँ पे सारी कंडीशंस आपकी सेटिस्फाई हो रही है and this is called agamospermy, जहां पे बिना फर्टिलाइजेशन के एम्ब्रियो बन जाए। Agamospermy, A absent, gamo and spermy. Gamospermy is a divide word जहां पे वो बताना चाहता है कि गैमीट और स्पर्म दोनों एब्सेंट है। इजी लैंग्वेज में अगर मैं बोलूं तो बहुत आसान लैंग्वेज में इस प्रोसेस में गैमीट एब्सेंट होते हैं। A for absent, gamospermy is for gamete. तो इस प्रोसेस में गैमीट एब्सेंट होते हैं, आसान भाषा। Plant propagated through seed but the embryo formation does not involve meiosis and syngamy. Obvious सी बात है, प्लांट जो है वो सीड से तो प्रोपेगेट कर रहे हैं, लेकिन एम्ब्रियो में मियोसिस नहीं हो रहा है, सिनगेमी नहीं हो रही है। फर्टिलाइजेशन होता तो सिनगेमी होती और फर्टिलाइजेशन होता तो गैमीट बनने के लिए मियोसिस भी होता।
Next, this is the various types of agamospermy. Basically it is of three type. Now first is diplospory. Diplospory जब archesporium differentiate to form megaspore mother cell. जो आर्कीस्पोरियल सेल है, मैंने आपको बताया था ना जब बेसिक हम डेवलपमेंटल प्रोसेस पढ़ रहे थे, तो जो आर्कीस्पोरियल सेल है वो मेगास्पोर मदर सेल बना रहे थे, डिफरेंशिएट हो गए, और मेगास्पोर मदर सेल में इन जनरल मियोसिस हो रहा था और मियोसिस से आपका जो भी एक्स वाई जेड गैमीट बनना था वो बनता था। फॉर एग्जाम्पल आपका पोलन ग्रेन बन रहा है, आपका एम्ब्रियो सैक बन रहा है, ओव्यूल, इस टाइप की चीजें थी, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्या कर रहा है, but this megaspore mother cell directly give rise to, ये कीवर्ड है इस स्टेटमेंट का, डायरेक्टली। जो मेगास्पोर मदर सेल है, मान लो अगर हम पोलन ग्रेन की बात लें तो माइक्रोस्पोर मदर सेल क्या बना रहा था, पोलन ग्रेन बना रहा था। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, अब जैसे मेगास्पोर मदर सेल है, फीमेल गैमेटोफाइट ये सब बना, तो एम्ब्रियो सैक बना रहा था, तो मेगास्पोर मदर सेल यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं कर रहा है, डायरेक्टली बना रहा है एम्ब्रियो सैक को विदाउट मियोसिस, ठीक है ना। यहाँ पे क्या हो रहा है, जो मेगास्पोर मदर सेल है वो किसी भी तरह के बीच के जो स्टेप्स हैं उनको एलिमिनेट करता हुआ direct give rise to embryo sac without meiosis, meiosis के बिना, यानी कि इनका जो एम्ब्रियो सैक हो, अब इसको समझो थोड़ा। जब हम बात करते हैं मेगास्पोर मदर सेल की, मेगास्पोर मदर सेल जो है वो एक टू एन वाला स्ट्रक्चर है, इसमें मियोसिस होता था और उसके बाद एंड में कहीं जाके एम्ब्रियो सैक बनता था। आखिरी में जो स्ट्रक्चर बन रहा है वो एन स्ट्रक्चर होता था, क्योंकि यहाँ पे मियोसिस हो रहा है। जो समझने वाली बात है, जो डिफरेंस है वो यही है कि डिप्लोस्पोरी में diplo, diplo diploid, diplo word का मतलब क्या हो गया, डिप्लॉइड। ये बेसिक चीजें हैं, आप अगर दिमाग में इस शब्द से याद रखोगे ना तो आपको इजीली याद होगा। तो डिप्लो मतलब डिप्लॉइड, यानी कि अब जो एम्ब्रियो सैक बनेगा वो एक्चुअली में टू एन ही बनेगा, कोई मियोसिस यहाँ पे नहीं हुआ है। नेक्स्ट एग्जाम्पल पार्थेनियम और टेराक्सेकम, ठीक है। Next if we talk about adventive embryony, embryo sac जो है बन रहा है एनी डिप्लॉइड सेल, कोई भी डिप्लॉइड सेल है उससे एम्ब्रियो सैक बन जाए, whether it is nucellus, whether it is integuments. Structure देख लेना, डायग्राम देखना, of the ovule except embryo sac. सिर्फ एम्ब्रियो सैक को हटा दो और किसी से भी एम्ब्रियो बना दो। क्या शब्द है, बस एम्ब्रियो सैक को हटा दो और किसी से भी एम्ब्रियो बना दो, चाहे न्यूसेलस हो चाहे इंटीग्यूमेंट हो, उस प्रोसेस को हम एडवेंटिव एम्ब्रियोनी बोलेंगे। क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
डिप्लॉयड सेल जो है जाइगोट की तरह बिहेव करेगा और डायरेक्ट फॉर्मेशन करेगा। Example citrus, Mangifera, Opuntia, onion, ये इंटीग्यूमेंट से बनाते हैं। और स्पायरेंथस ऑस्ट्रेलिया, ये जो है ये इंटीग्यूमेंट से डायरेक्ट बना लेता है। ये जो बाकी के स्ट्रक्चर है ये न्यूसेलस से बनाते हैं और ये जो है स्पेशल इंटीग्यूमेंट का एग्जाम्पल है। Next apospory, the formation of gametophyte from sporophyte without meiosis. क्या हो रहा है? गैमेटोफाइट बन रहा है स्पोरोफाइट से, लेकिन मियोसिस नहीं हो रही है, ठीक है। It is discovered by Professor Rosenberg in Hericium plant. Now don't forget this plant, this is very important plant. आपको याद होगा प्रोफेसर मेंडल को जो एक तरह का डिप्रेशन दिया था वो इसी प्लांट ने दिया था, क्योंकि प्रोफेसर नागेली ने उनको जो प्लांट दिया था वो यही था और ये एक्सेप्शन था और इसमें मेंडल लॉ साबित नहीं हो पाए थे, तो इसी वजह से उनको लगा था कि उनकी डिस्कवरी वेस्ट है। Embryo sac or female gametophyte is directly formed from any diploid cell of the sporophyte except megaspore mother cell. यानी कुल मिला के तीनों में सेम ही चीज चल रही है। यहाँ पे भी जो फीमेल गैमेटोफाइट है वो डायरेक्टली बन रहा है किसी भी स्पोरोफाइट के सेल से, बस मेगास्पोर मदर सेल नहीं होना चाहिए। यानी कि जो सिंपल प्रोसेस हो रही है फर्टिलाइजेशन की वो ना हो, कुछ भी हो चलेगी। और इसी प्रोसेस को हम आखिरी में एपोस्पोरी बोल देते हैं। Example Hericium, Ranunculus and Rubus. ठीक है, बहुत ही बेसिक सा डिफरेंस है। नाउ ये एक डायग्राम है जो आपको चीजें समझा रहा है। <clears throat> यहाँ पे आपको बेसिक चीजें समझाई गई हैं, बिना मियोसिस के चीजें हो रही हैं। अगर मियोसिस में कुछ इन्वॉल्व हो रहा है तो अब देखो जैसे डिप्लोस्पोरी है तो डिप्लोस्पोरी में आप देख रहे हो टू एन जो है आगे भी टू एन स्ट्रक्चर मेंटेन है। अगर आप एडवेंटिव एम्ब्रियोनी या एपोस्पोरी की यहाँ पे बात करते हैं तो यहाँ पे भी सेम चीजें हो रही हैं। Now what is apogamy? Apogamy is something different, not included here. हम एपोस्पोरी पढ़ रहे हैं, एडवेंटिव एम्ब्रियोनी पढ़ रहे हैं, किसी में भी कोई फर्टिलाइजेशन जैसा इवेंट नहीं है। यहाँ पे आपको बेसिक डायग्राम लिखा हुआ है और इतना काफ़ी है। मैं अगर आपको बताऊं तो डेफिनेशन और example, this is the limit. आप ऑलरेडी काफ़ी पढ़ रहे हैं, इसके आगे जाने की ज़रूरत नहीं है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे a separate topic that is polyembryony. अगर मैं बात करूं तो पॉलीएम्ब्रियोनी हो गया, एपोमिक्सिस हो गया, इनके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है। Now what does this word meaning polyembryony? Poly मतलब होता है मोर देन वन, बहुत ही बेसिक सी बात है। और एम्ब्रियोनी शब्द का मतलब है embryos. Now what we are talking about, हम बोल रहे हैं कि एक से ज्यादा अगर एम्ब्रियो प्रेजेंट है that is polyembryony situation. Now many embryos are formed inside a single seed, it is called polyembryony. जैसा कि नाम से पता चल रहा है, एक सीड के अंदर, एक बीज के अंदर बहुत सारे अगर एम्ब्रियो बन रहे हैं that is polyembryony. Now next, Professor Leeuwenhoek in citrus orange seeds discovered this.
ठीक है ना। तो प्रोफेसर ल्यूवेनहॉक, आपको याद होगा, सबसे पहले लिविंग सेल देखने वाले भी प्रोफेसर ल्यूवेनहॉक ही थे। Polyembryony is commonly found in gymnosperms. Gymnosperms जो हैं, आपको याद होगा कि साइकेट्स बहुत बड़े-बड़े जो पुरानी हिंदी फिल्मों में गाने चलते थे, जहां राजेश खन्ना चिल्लाता रहता था, गाना गाता रहता था, तो वो जो एक जंगल था ना, वो पूरा जिम्नोस्पर्म्स का रहता था। बहुत बड़े-बड़े प्लांट होते हैं, हिली एरियाज में पाए जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा, एक बोलते नहीं, बहुत ज़्यादा ऐसी लोकेशन, बहुत ज़्यादा दूर की लोकेशन वहाँ पाए जाते हैं। But it is also found in some, some मतलब बहुत थोड़े एंजियोस्पर्म, जैसे कि ऑरेंज हो गया, लेमन हो गया और निकोटियाना, ठीक है। Next, when many embryos are formed from separate separate embryo sac, जब बहुत सारे एम्ब्रियोज जो हैं वो बनते हैं, लेकिन सबका जो एम्ब्रियो सेक है, जो लोकेशन है, वो सब सेपरेट है, more than one inside the ovule, it is called false और स्यूडो पॉलीएम्ब्रियोनी। शब्द का मतलब क्या है, जैसे कि बहुत सारे एम्ब्रियो बन रहे हैं, लेकिन फर्क ये है कि सबका खुद का अपना रूम है, सबका खुद का अपना पर्सनल स्पेस है, ठीक है ना। तो इस सिचुएशन में हम इसको फॉल्स या स्यूडो पॉलीएम्ब्रियोनी बोलेंगे। Now there are three types of cleavage, cleavage of zygote और बडिंग, ठीक है ना। इसका एग्जाम्पल है साइम्बिडियम, एक्सोकार्पस और निम्फिया, ठीक है। बहुत सारे एग्जाम्पल याद करने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा चीजें याद करने की, even if I talk about कि आपको ये चीजें बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ने की भी जरूरत नहीं है। By the fertilization of synergids, direct example anemone, Aristolochia, ज्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। फर्टिलाइजेशन ऑफ एंटीपोडल सेल, अगर एंटीपोडल सेल का फर्टिलाइजेशन है तो कौन सा स्ट्रक्चर, एग्जाम्पल है इसके paspalum and Ulmus. Note, note इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि कुछ चीजें हैं जो डायरेक्ट नोट से आई हैं। For example in lithium all the lilium होगा, in lilium all the three types of polyembryony are present. ये क्वेश्चन पूछा गया था कि लिलियम प्लांट में सारे की सारी polyembryonies are present. This is lilium. Now next, adventive embryony is also an example of polyembryony in which additional number of embryos are formed from nucellus or integuments. जो additional number of embryo बन जाते हैं वो देखे गए हैं। तो these are example of polyembryony. आप यहाँ पे देख रहे होगे, खासकर यहाँ पे तो बहुत ही अच्छा दिखता है लेमन में, लेमन और ऑरेंज बहुत अच्छा एग्जाम्पल है पॉलीएम्ब्रियोनी की। सो, बहुत ही सिंपल सा और बेसिक सा टॉपिक था। मैं अगर आपको बताऊं एग्जाम्पल और डेफिनेशन, बस इतना ही याद रखिए। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो उसको ज़रूर लाइक करें वीडियो को। Thank you.
Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एंजियोस्पर्मिक सीड्स को। एंजियोस्पर्मिक सीड का हम यहाँ पे पूरा का पूरा जितना भी टॉपिक है सब कवर करेंगे, इंक्लूडिंग एम्ब्रियो और एंडोस्पर्म जो मैं पहले पढ़ा चुका हूँ। फॉर एग्जांपल एक्स अल्बुमिनस मतलब क्या होता है, या फिर एंडोस्पर्मिक सीड कौन सी होती है, नॉन एंडोस्पर्मिक क्या होती हैं, सारी चीज़ों को हम फिर से डिस्कस करेंगे with example. Now angiospermic seed से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले structure, the whole plant exist in seed, obvious सी बात है, ncert की लाइन है। मॉर्फोलॉजिकली राइपन्ड ओव्यूल को हम सीड बोलते हैं, राइपन्ड ओव्यूल को हम सीड बोलते हैं, डायरेक्ट टर्मिनोलॉजी पूछी जाती है। सीड एक मैच्योर इंटीग्यूमेंटेड मेगास्पोरेंजियम है। ये सारी की सारी टर्मिनोलॉजी एमसीक्यू में पूछी जा सकती है, एटलीस्ट आपको आइडिया होना चाहिए। सीड कोट की अगर मैं बात करूं तो आउटर प्रोटेक्टिव कवरिंग जो होती है सीड की, उसको हम सीड कोट बोलते हैं, जो कि इंटीग्यूमेंट ऑफ ओव्यूल से मिलके बनता है। टेस्टा टेगमन अगर आपको याद हो, outer inner integument respectively. Seed coat जो परफॉर्म करता है प्रोटेक्टिव फंक्शन है, बहुत बेसिक बात है, सही बात है। स्मॉल ओपनिंग पोर मैंने बताया था ना, माइक्रोपाइल स्मॉल ओपनिंग हमेशा रहेगी फॉर ऑक्सीजन ट्रांसपोर्ट। इसका फंक्शन भी पढ़ो, क्योंकि मैंने क्वेश्चंस देखे हैं, फंक्शन पूछा जाता है कि ओपनिंग क्यों है। Present just near the hilum and which is way of entry of water into the soil. Again water also enter into this, जो माइक्रोपाइल एंड है उससे वाटर भी एंटर होता है, लेकिन ऑक्सीजन भी जरूरी है, इसको भी याद करना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, ये बेसिक डायग्राम है जहां पे आपको unfertilised ovule, developing seed, developing seed में आपको एंडोस्पर्म दिखाने की कोशिश की गई है और वो डायग्राम दिखाया गया है जहां पे कोई भी एंडोस्पर्म का प्रेजेंस नहीं है। अभी देखो इसकी इंपॉर्टेंस अभी समझ आएगी। नेक्स्ट अनदर, यहाँ पे भी सेम चीज बताने की कोशिश की गई है, यहाँ पे हम पढ़ते हैं और यहाँ पे वो डायग्राम्स इंपॉर्टेंट बनते हैं। For example now embryo is the most important part of the seed, मानते हो, क्योंकि इसी से पूरा प्लांट बनने वाला है, विच रिप्रेजेंट मिनी और टाइनी फ्यूचर प्लांट, ऑब्वियस सी बात है। Embryo develop from fertilisation egg zygote, बात सही है, जाइगोट जो है वो आगे चल के एम्ब्रियो बनाता है, चाहे ह्यूमन हो चाहे प्लांट हो। The seed having endosperm, endosperm क्यों? क्योंकि फूड देगा, क्या देगा? फूड देगा। तो दो तरह की सीड होती है, जिसमें सीड में एंडोस्पर्म है, जिस सीड में एंडोस्पर्म प्रेजेंट है उसको हम बोलेंगे एंडोस्पर्मिक और albuminous seed. I repeat, endospermic या अल्बुमिनस सीड कौन सी होंगी? जिन सीड के अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट होगा। नाउ इसमें भी आप देख सकते हो, इसमें भी चीजें बताई हैं, लेकिन ये ज्यादा बेटर है। ये सीड है, इसके अंदर एंडोस्पर्म प्रेजेंट है, इसका मतलब ये अल्बुमिनस या एंडोस्पर्मिक सीड है।
ये जो सीड है इसके अंदर किसी भी तरह का कोई एंडोस्पर्म नहीं है, इसीलिए ये, ये जो आप बोलते हो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड का एग्जाम्पल है या फिर एक्स अल्बुमिनस सीड का एग्जाम्पल है। दोनों के एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, दोनों की डेफिनेशन एग्जाम्पल दोनों कई बार पूछे गए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछे जाते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल एंडोस्पर्मिक के सीरियल्स हो गया, कैस्टर हो गया, इनका है पी ग्राम बीन, और उसके बाद सेम हो गया, कुकुम्बर हो गया और टेमरिंड हो गया। Next, sometime some part of the nucellus remain. Again ये जो लाइन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ncert के, इसलिए बार बार मैं पेरिस्पर्म जो है वो प्रेजेंट रहता है। ब्लैक पेपर, वीट रेमनेंट्स, काफ़ी सारे रेमनेंट्स इन फैमिली में रह जाते हैं। मोनोकॉट एम्ब्रियो की बात करें, there is a single cotyledon scutellum, direct लिखा है, example grass and wheat. Opposite side of the scutellum एक एपिब्लास्ट होता है, एक छोटा इंटीग्यूमेंट होता है, वो मैंने आपको बताया था, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे भी आप देखेंगे तो सेम चीज़ें, एक सीड का स्ट्रक्चर, टेस्टा, प्लूम्यूल और वहां पे प्रेजेंट बहुत सारा कॉटिलेडन। कॉटिलेडन जो है, अब ये किस टाइप का एग्जाम्पल होगा खुद ही बताओ। यहाँ पे क्या आपको किसी भी तरह कोई एंडोस्पर्म दिख रहा है? नहीं, यानी कि एक्स अल्बुमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक सीड है। अब सवाल ये उठता है सर इस वाली सीड को भूख कैसे अपने मतलब न्यूट्रिशन कहाँ से मिलता होगा? तो क्या होता है, इसका जो एंडोस्पर्म है उससे पूरा खाना इसके कॉटिलेडन छीन लेते हैं, यानी कि खाना बनाया किसी और ने और सर्व कोई और कर रहा है। तो कॉटिलेडन जो है एंडोस्पर्म से खाना छीन लेंगे और कॉटिलेडन स्वेल अप हो जाएंगे। Now if you talk about there, this is a endospermic और अल्बुमिनस सीड जिसके अंदर एंडोस्पर्म साफ देखने को मिल रहा है। ये चीज समझ में आई? अब इसको आप बताओ तो कुल मिला के आप देखो एंडोस्पर्म है ना, मतलब एंडोस्पर्मिक है, अल्बुमिनस है। तो ये चीजें होती है, बहुत बेसिक सी बातें हैं। एंडोस्पर्मिक और नॉन एंडोस्पर्मिक सीड एक और बार आप देख लो, जहां पे एंडोस्पर्म प्रेजेंट है एंडोस्पर्मिक या अल्बुमिनस, जहां पे नहीं है non endospermic ex albuminous. Next, cotyledon जो है वो उन सीड में एंडोस्पर्म को पूरा न्यूट्रिशन खींच लेते हैं और वो सीड को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। ये समझ में आया ना? तो जो नॉन एंडोस्पर्मिक होती हैं उनका खाना पूर्ति कैसे होती है, उनका खाना जो है न्यूट्रिशन जो है वो पूरा कैसे होता है, कॉटिलेडन के थ्रू। नाउ अगेन सेम चीजें हैं, बेसिक बातें हैं। न्यूट्रिटिव टिश्यू है जो कि एब्सेंट या प्रेजेंट हो सकता है किसी भी सीड के अंदर, नॉन एंडोस्पर्मिक या एक्स अल्बुमिनस, डेफिनेशन आपको पता है। डाइकॉट के एग्जाम्पल है ग्राम बीन पी, जैसा कि मैंने अभी बताया था, हमें एग्जाम्पल जस्ट अभी पढ़ के आए हैं। मोनोकॉट के एग्जाम्पल हैं पैथोस, मनी प्लांट जो है, एलिस्मा और अमोर्फोफेलस, जो मैं बार बार बता रहा हूं कि ncert की लाइनें हैं, तो आप एक जगह, एक जगह यहाँ एक तरफ एंडोस्पर्मिक, नॉन एंडोस्पर्मिक और सारे एग्जाम्पल एक साथ लिख लो, इस तरफ सारे एग्जाम्पल एक साथ लिख लो। बस एक बार ऐसा पूछा गया था कि डाइकॉट और मोनोकॉट सीड कौन कौन सी होती है, तो वहां थोड़ा सा फर्क आया था, वरना एक साइड एक बार में बना लो, कभी दिक्कत नहीं आएगी। अल्बुमिनस या एंडोस्पर्मिक सीड की मैं बात करूं, डाइकॉट सीड के एग्जाम्पल है कास्टर, पपाया, कोकोनट और सनफ्लावर, और मोनोकॉट सीड के एग्जाम्पल है wheat, rice and maize etcetera.
जर्मिनेशन ऑफ सीड की अगर मैं बात करूं तो जर्मिनेशन वो प्रोसेस है जिसके थ्रू डॉर्मेंट जो एम्ब्रियो है वो बाहर निकलता है, एक्टिव हो जाता है और ग्रो करना स्टार्ट कर जाता है। जर्मिनेशन मतलब जर्मिनेट करना, टू बिकम एक्टिव, ठीक है। तीन तरह के जर्मिनेशन होते हैं, एपिजियल, हाइपोजियल, विविपेरी। एपिजियल की बात करूं तो इसमें क्या होता है, हाइपोकोटाइल ग्रो करता है एलोंगेशन के लिए। Here due to hypocotyl growth of elongation, cotyledon are pushed out of the seed. Hypocotyl develop हो रहा है तो कॉटिलेडन्स को सीड के बाहर धक्का दे दिया जाएगा, इसको एपिजियल बोलते हैं। Example cotton, papaya, castor. Simple example याद करने की जरूरत है और कुछ नहीं। हाइपोजियल की बात करूं, इसमें एपिकोटाइल ग्रो करेगा और प्लूम्यूल्स जो है उसको धक्का लगेगा, comes out of the ground and cotyledon remain underground. मैंने पहले ही बताया था हाइपोजियल शब्द मतलब जीएल, जीएल, जीएल मतलब अर्थ, अर्थ के नीचे। तो कॉटिलेडन जो है अर्थ के नीचे रहेंगे, यहाँ कॉटिलेडन अर्थ के बाहर आएंगे। एग्जाम्पल है maize, rice, wheat. Again similar examples. Vivipary की अगर मैं बात करूं, स्पेशल टाइप के सीड जर्मिनेशन है जिसमें characteristic of mangrove vegetation found in muddy saline condition. जो आप उड़ीसा वाला इलाका है, जो आपके तटीय इलाके जैसे कोस्टल रीजन होते हैं ना, वहां पे मैनग्रोव पाए जाते हैं, उनमें होता है ये विविपेरी। एग्जाम्पल राइजोफोरा इंपॉर्टेंट है, एविसेना और Ceriops. This is the kind of germination which we are talking about. यहाँ पे आप कॉटिलेडन बाहर आएंगे, दिस इज एपिजियल जर्मिनेशन और ये हाइपोजियल। ये दोनों कंपेयर करते हुए कॉटिलेडन अगर बाहर आ रहा है एपिजियल, और कॉटिलेडन अगर अंदर ही है, ये देखो कॉटिलेडन अर्थ के अंदर है ना, दैट इज हाइपोजियल। बहुत बेसिक चीज है। Now factor affecting seed germination, moisture, moisture मिलेगा। फॉर एग्जांपल माइक्रोपोल, माइक्रोपाइल जो एरिया है वहां से ऑक्सीजन प्लस वाटर एंटर होगा तभी जर्मिनेशन होगा। ऑक्सीजन ऑब्वियस सी बात है किसी भी जगह, देखो अब मैं यही समझा रहा हूं, जनरली बुक्स गलती क्या करती हैं, जो बहुत ज़्यादा बेसिक चीज़ें होती हैं वो बच्चों को नहीं लिखती। फॉर एग्जाम्पल जो वाटर है वो तो उनने लिख दिया, but they continuously missing out this oxygen. और मैं शुरुआत से पहले ही टाइम से जब से मैंने माइक्रोपाइल पढ़ा है, हर बार मैंने सिर्फ ऑक्सीजन बताया। वाटर ऑब्वियस सी बात है, बिना वाटर के कभी जर्मिनेशन हो ही नहीं सकता किसी भी सीड का। लेकिन जो चीज़ है जो हम सिली मिस्टेक करते हैं वो है ऑक्सीजन। तो ये दोनों याद रखते हैं। टेम्परेचर, ऑप्टिमम टेम्परेचर होना चाहिए जहां पे एंजाइम वर्क करे। एंजाइम कहाँ वर्क करता है, ये मैं बेसिक बातें बता रहा हूँ, कुछ भी रटने का नहीं है। 25 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड पे तो ऑप्टिमम टेम्परेचर है। Food and nutrition, food and nutrition का डायरेक्ट मतलब है कि फेवरेबल कंडीशन, फेवरेबल कंडीशन होंगी, फूड एंड न्यूट्रिशन मिलेगा, ऑब्वियस सी बात है जर्मिनेट करेगा। प्रॉपर लाइट, आपका पेड़ का जो भी फंक्शन हो रहा है वो लाइट पे डिपेंड करता है, including flowering, including everything else. Light अच्छी होगी तो जर्मिनेट करेगा। Next, importance of seed, dependable method है। अब ऑब्वियस सी बात है सीड के बहुत सारे इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं, लेकिन ऑर्गन ऑफ पेरेनेशन, पेरेनेशन मतलब एक हमने स्टोर करके रख दिया, अगले मंथ फिर यूज़ कर लेंगे। डिस्पर्सल, हम इसको एक जगह से दूसरी जगह ले जाएं, वहाँ उगाएंगे, और इतना ज़्यादा क्लाइमेट का चेंज नहीं होना चाहिए, जैसे कि आप ठंड की जो फसल है वो गर्मी में उगा रहे हो तो ये ज़्यादा हो जाता है, वरना कोई भी फॉर एग्जांपल अगर मैं बात करूँ तो केरल में आप पोटैटो नहीं उगा सकते, तो ये थोड़े से लिमिटेशन है, वरना डिस्पर्सल आप इसको सेम क्लाइमेट के किसी भी एरिया में डिस्पर्स कर दो, आराम से उगेगा। रिजर्व फूड मटेरियल, ऑब्वियस सी बात है, रिजर्व फूड मटेरियल की तरह हम यूज़ कर सकते हैं, हम बीज इकट्ठे करके रखें, किसान करते भी हैं, जब ज़रूरत पड़ेगी तब हम उगाएंगे। वेरिएशन, बहुत सारे वेरिएशन का काम करता है। सीड्स जो हैं वो एक, एक तरह से फर्टिलाइज्ड ओव्यूल है, एक फर्टिलाइज्ड स्ट्रक्चर है, उसमें वेरिएशन ऑफकोर्स होगा। स्टोरेज, फूड स्टोरेज का काम करता है ये पूरी तरह से। और दूसरा एग्रीकल्चर, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, एग्रीकल्चर का ही इसका मेन काम है, पूरा का पूरा एग्रीकल्चर फील्ड में ये हेल्प करता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग फ्रूट्स पढ़ेंगे। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम कवर करेंगे टॉपिक को फ्रूट्स। फ्रूट्स की अगर मैं बात करूं तो ये मेन टॉपिक है मॉर्फोलॉजिकल, जो हम इलेवेंथ क्लास में चैप्टर पढ़ते हैं, जहां पे मॉर्फोलॉजिकल एस्पेक्ट ऑफ प्लांट हम पढ़ते हैं, वहां का टॉपिक है। तो मॉर्फोलॉजिकल एस्पेक्ट का है, लेकिन जो इस चैप्टर में एक थोड़ा सा बेसिक आइडिया दिया हुआ है फ्रूट्स के बारे में एंड डिफरेंस दिया हुआ है between true and false fruit, definition के फॉर्मेट में ही सही, तो हमको सिंपल एक डेफिनेशन और उसका एग्जाम्पल। ना फ्रूट्स की अगर मैं बात करूं तो अगर दो तरह के फ्रूट्स हैं, ऑब्वियस सी बात है, तीसरा टाइप तो अलग ही एक बीच में आ गया है। अगर मैं बात करूं वो फ्रूट जो सिर्फ ओवरी से बनता है, वो फ्रूट जो सिर्फ और सिर्फ ओवरी से बनता है, उसको हम ट्रू फ्रूट बोलते हैं। सच्चा, ट्रू मतलब तो सच्चा होता है, तो ट्रू फ्रूट बोलते हैं। इसका एग्जाम्पल है बेरी, पेपो एंड ड्रूप। ठीक है, जैसे कि बेर वगैरह देखते हो ना, तो ये ट्रू फ्रूट के एग्जाम्पल है। अगर मैं फॉल्स फ्रूट की बात करूं तो फॉल्स फ्रूट का बहुत ही बेसिक सा आइडिया है। अगर ovary plus any other structure, ovary plus any other structure, तो उसको हम कंसीडर करेंगे एज अ फॉल्स फ्रूट। इसको हम कैसे कंसीडर करेंगे? As a false fruit. क्यों? क्योंकि अकेले ओवरी को फ्रूट बनाना था, उसमें कोई भी अगर ऐड हो गया तो फॉल्स फ्रूट हो गया। एग्जाम्पल आपका ncert में दिया है, दैट इज एप्पल। एप्पल में जो थैलेमस है, थैलेमस नीचे का पोर्शन होता है ना flower का, तो वो भी फ्रूट फॉर्मेशन में हेल्प करता है, इसलिए उसको फॉल्स फ्रूट बोलते हैं। Other examples are strawberry and fig. NCERT के सारे एग्जाम्पल याद रखने हैं। Parthenocarpic is virgin fruit. Now why it is called a virgin fruit? क्यों? क्योंकि बिना रिप्रोडक्शन के, ठीक है ना, production of fruit without fertilization, बिना फर्टिलाइजेशन के, बिना रिप्रोडक्शन के बना है, इसलिए वर्जिन फ्रूट। ये सीडलेस होते हैं। Example banana, grape and orange.
नेक्स्ट ये डायग्राम आप देखोगे, ग्रेप जो है यहाँ पे सीड्स ज़रूर दिखाई गई हैं, लेकिन अब आप जो ग्रेप देखते हो, बनाना देखते हो, उसमें बिल्कुल भी सीड हटा दी गई हैं, they are parthenocarpic. Again apple की अगर मैं बात करूं तो ये थैलेमस जो है वो कंट्रीब्यूट करता है फ्रूट फॉर्मेशन में, that's why it is called as a false fruit. Next यहाँ पे पार्थेनोकार्पिक के एग्जाम्पल दिए हुए हैं, एक तरफ सीड दिखेगी, एक तरफ नहीं दिखेगी, एक तरफ सीड दिखेगी, एक तरफ नहीं दिखेगी, और यही पार्थेनोकार्पी का बेस्ट एग्जाम्पल है कि एक तरफ उनने सीड वाले प्लांट्स देखे हैं और दूसरी तरफ सीड्स जो है वो हटा दी है। सिग्निफिकेंस ऑफ फ्रूट फॉर्मेशन, जरूरत क्या है? जरूरत यह है कि प्रोटेक्शन और डिस्पर्सल प्रोवाइड करेगा, किसको? सीड को। प्रोटेक्शन, डिस्पर्सल, प्लस, प्लस एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दैट इज न्यूट्रिशन। जो जर्मिनेटिंग सीड हैं उनको न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करना। तो कुल मिला के तीन सीड से रिलेटेड काम हो गए, पहला protection, dispersal and nutrition. Now हमारे काम की चीज, हमारे खाने के काम आता है, importance to humans and food to animals. जो एनिमल्स हैं, ह्यूमंस हैं, उनके खाने के काम आता है। And last one is special points about this chapter, क्योंकि कुछ चीजें हैं जो यहाँ पे कवर नहीं होती हैं। The longest pollen tube is found in maize plant, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, क्वेश्चन आया है। Several records of very old viable seeds. Now why viable seeds? क्योंकि सीड कोट हार्ड होता है, उसको प्रिजर्व करके रखता है। सबसे पुरानी जो है लुपिन प्लांट की है, Lupinus arcticus, evacuated from Arctic tundra, ये सबसे ओल्डेस्ट है। The seed germinate and flowered after the estimated record of 10,000 year. सबसे लंबा डॉर्मेंसी पीरियड 10,000 साल का। एक रीसेंट रिकॉर्ड बनाया है 2000 साल पुरानी वायबल सीड। वायबल मतलब समझ रहे हो कि उसको अगर आप जर्मिनेट कराने की कोशिश करोगे तो वो जर्मिनेट हो जाएंगी, वायबल सीड। डेट पाम की है फिनिक्स डेक्टाइलिफेरा उसका नाम है, जो डिस्कवर की गई थी archaeological excavation of King Herod palace near Dead Sea. ये दोनों एमसीक्यू हैं, आखिरी में दिए हुए हैं ncert के लास्ट पेज पे, और इनके ऊपर भी क्वेश्चन आया है। तो आई होप आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा। ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। अगर ये टॉपिक पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you.